हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History mhi 08 का लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। इसके अंदर में हम बात करेंगे कि आपका सिलेबस 90% कवर हो इस वीडियो के थ्रू, और साथ-साथ में पूरा वीडियो देखने के बाद आपके पास एक लिस्ट बन जाएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कि कौन-कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। एक लिस्ट बन जाएगा आपके पास मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन का कि कौन से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रहे हैं। एक लिस्ट बनेगा और समझ में आएगा आपके पास कि किसी भी क्वेश्चन को जो पूछा जा रहा है उसका पैटर्न क्या है, कोई भी क्वेश्चन है उसका पैटर्न किस हिसाब से, ये आपको समझ में आएगा। और ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी भी है। कई बार क्या होता है कि एक स्टूडेंट नॉर्मली किसी चैप्टर को बहुत अच्छे से कवर करता है, उसको उस चैप्टर का बेसिक नॉलेज होता है, एकदम समझ में आ जाता है कि हाँ ये चैप्टर के अंदर में ये चीज़ें हैं। पर उसी चैप्टर में से अगर थोड़ा सा क्वेश्चन घुमाकर पूछा जाता है, कुछ नए ट्रिकी बेसिस पे पूछा जाता है, तब उसके बाद उस स्टूडेंट के जो नंबर होते हैं वो हमेशा कट जाते हैं, क्योंकि उसको पता नहीं होता पैटर्न ऑफ द क्वेश्चन क्या है। तो हम जितने ज़्यादा क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे हमें समझ में आएगा कि किस तरह से क्वेश्चन पुटअप किया जाता है, किस तरह से क्वेश्चन को प्रेजेंट किया जाता है और उसको कैसे सॉल्व करेंगे, उसके अंदर में क्या आंसर रहेगा, ठीक है, वो हमें समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है किसी भी सब्जेक्ट के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हमें समझते हैं कि क्वेश्चन पेपर के अंदर में क्या है, क्वेश्चन पेपर कहता क्या है, क्वेश्चन पेपर का इंट्रोडक्शन लेते हैं। ठीक है, तो mhi 08 का है और mhi 08 का ये पहली वीडियो होने वाली है और बहुत सारे बच्चों के रिक्वेस्ट के बाद ये वीडियो मैं लेकर आ रहा हूँ। और अगर आप MA History के स्टूडेंट हो और बाकी सब्जेक्ट की भी प्रिपेयर कर रहे हो, अच्छे नंबर लाना चाहते हो, तो उनकी भी लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस डली हुई है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो डली हुई है, क्वेश्चन पेपर की वीडियोस डली हुई है, तो उसको ज़रूर जाके देखें उनके प्लेलिस्ट के अंदर में, और वहाँ से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है, गारंटी मेरी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो mhi 08 का क्वेश्चन पेपर है, आपकी स्क्रीन पर दिख सकता है, और जून 2016 का मैं पहला क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाने जा रहा हूँ। इस वीडियो के थ्रू मैं 2016 से लेकर 2022 तक के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवाऊंगा, और जहां से क्वेश्चंस ज़्यादा रिपीट होना शुरू होंगे वहां पे हम अपनी वीडियो की एंड करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। mhi 08 भारत में पारिस्थितिक एवं पर्यावरण का इतिहास। पूरे बुक के अंदर में पर्यावरण से रिलेटेड ही क्वेश्चन रहेंगे। भारत की जो कंडीशन है, ज्योग्राफिकल कंडीशन किस तरह की है, पर्यावरण कंडीशन किस प्रकार की है, उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस बनते चले जाएंगे। ठीक है, और टाइमिंग जो होता है पूरे पेपर सॉल्व करने का तीन घंटे का टाइमिंग है, सौ नंबर का पेपर है, पांच क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो आपको हमेशा ध्यान रखना है क्वेश्चन को सॉल्व करते समय, ठीक है, पाँच सौ वर्ड के अंदर में ही आंसर देना है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन जो हमारा आता है दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपका आता है विविधता। ठीक है, विविधता भारत के भूपरिदृश्य का। भूपरिदृश्य क्या होता है? तो जमीनी स्तर पर जो दृश्य है भारत का, उसको किस तरह से डिफाइन करती है, परिभाषित करती है, उसको हमें बताना है, टिप्पणी करना है। ठीक है, मतलब ज्योग्राफिकल कंडीशन की बात करता है भारत का कि किस प्रकार का ज्योग्राफिकल कंडीशन है। ठीक है, विविधता भारत के अंदर में किस प्रकार का है भूपरिदृश्य से। भूपरिदृश्य मतलब क्या? समतल आधार पर। ठीक है, समतल मतलब ये नहीं बराबर वाला, मतलब जो जमीनी आधार पर क्या है। देखो तो भारत का जो स्ट्रक्चर है, आप अगर देखो तो भारत कुछ इस प्रकार से दिखता है। ठीक है, इधर कश्मीर हो गया अपना, ठीक है, और इधर आपका वेस्ट हो गया और इधर आपको ऐसे करके ऐसा कुछ कश्मीर बनता है। ये तो उड़ती चिड़िया लग रहा है, बट दो सेकंड के लिए अज्यूम करते हैं भारत है। ऊपर में आप देखोगे तो ऊपर में बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ हैं, बर्फीली पहाड़ियाँ हैं, जिसे हम कश्मीर के तौर पर जानते हैं। ऊपर से हल्का सा नीचे उतरते हैं तो यहाँ पे हल्का सा ठंडा मौसम है, पंजाब है, उत्तराखंड जो भी ये सारा आ जाता है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश से सारा आ जाता है, हरियाणा और यहाँ सारा आ जाता है। उसके बाद इधर का जो एरिया है वो राजस्थान, एकदम रेतीला इलाका और गर्म इलाका, ठीक है। उधर उसके बाद इधर का आता है तो ये हो गया क्या, इधर का जो आपका गुजरात का साइड का पूरा एरिया हो गया, ठीक है। कच्छ वक्ष की जो पूरी धरती है वो सफ़ेद एकदम धरती दिखने लगेगी। उसके बाद ये बीच वाला जो एरिया है वो मैदानी क्षेत्र है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा फसल उगाई जाती है, सारी नदियाँ ऑलमोस्ट इधर से गुजरती हैं, सबसे ज़्यादा उपजाऊ भूमि के तौर पर ये वाला क्षेत्र आ जाता है आपका, ठीक है। उसके बाद इधर वाला जो क्षेत्र है पूरा पहाड़ी वाला एरिया है, ठीक है, ठंडा एरिया, पहाड़ी एरिया, बरसाती एरिया, ये सारा कुछ इधर आ गया। उसके बाद इधर वाला जो क्षेत्र है सबसे ज़्यादा यहाँ पे वायु तूफान ये सारे आते हैं, ठीक है, और घाटी ज़्यादा वाला एरिया एक तरह से मान के चल सकते हो, ठीक है। उसके बाद इधर वाला जो एरिया आता है ये सारा पठार का एरिया है, जहाँ पे पठार है, ठीक है, समतल पठार, ठीक है, पहाड़ जैसे तो नहीं पर पहाड़ का ही छोटा बच्चा मान लो पठार, ठीक है, थोड़ा बोना रह गया तो उसको हम पठार के तौर पे बोलते हैं, तो यहाँ पे पठार हो गया। तो ये जो मैंने बताया आपको ये क्या है, भारत का ज्योग्राफिकल कंडीशन है कि ऐसा ऐसा चीज़ें हैं। आप अपने घर का किसी को वो करते हो ना कि भैया देखो यहाँ से जाओगे तो जीना मिलेगा, वहाँ ये है, ऐसे मिलेगा, वो मिलेगा, तो जिस तरह से आप अपने घर का वर्णन करते हो ना, तो उसी तरह से आपको भारत का वर्णन करना है, अपने बड़े घर का वर्णन करना है कि इस तरह से ऐसा है, किस तरह से यहाँ पे। ये तो मैंने आपको आम बोलचाल की लैंग्वेज में बताया कि इस तरह से इसके अंदर में लिखेंगे। नॉर्मली इसके अंदर में क्या डिफाइन करोगे, भारतीय उपमहाद्वीप का भौगोलिक क्षेत्र अत्यंत विशाल है, इस तरह से हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। जटिल भौगोलिक संरचनाएं हैं। जटिल भौगोलिक संरचनाएं कैसे, कि उत्तर में ये है, दक्षिण में ये है, पश्चिम में ये है, इस तरह से बताओगे। जैसे आप बताएंगे उत्तर पश्चिम में क्या है, हिमालय पर्वत है, ठीक है। दक्षिण में, दक्षिण के अंदर दक्षिण प्रायद्वीप, जो दक्षिण प्रायद्वीप है, ये वाला हिस्से को प्रायद्वीप कहा जाता है, तो दक्षिण प्रायद्वीप है वहाँ पे क्या है, पठार है, ठीक है। मध्य क्षेत्र के अंदर में उपजाऊ भूमि है, ठीक है। उत्तर के अंदर में रेगिस्तान है। तो इस तरह से पूरा आप डिफाइन करोगे और उसके बेसिस पे ही आंसर आपको लिखना है, और उसके बेसिस पे ही आपके आंसर के बेसिस पे ही नंबर अच्छे मिलेंगे। बीस नंबर का क्वेश्चन होता है, जितने अच्छे से आप डिफाइन करोगे पाँच सौ वर्ड के अंदर में उतने अच्छे नंबर आपको मिल जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। यहाँ पे बात करते हैं पर्यावरणीय इतिहास पर उपनिवेशीकरण से पूर्व। अब देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, यहाँ पे पर्यावरण का हिस्ट्री बताने है आपको, पर उपनिवेशीकरण जब हम ब्रिटेन के गुलाम बनने थे उससे पहले के समय की बात कर रहा है, उपनिवेशीकरण से पूर्व के भारत पर, ठीक है, लिखे गए लेखों के मुख्य विशेषताओं के आधार पर। मतलब मान लो भारत के अंदर में उपनिवेशिक टाइम से पहले, जो ब्रिटेन के गुलाम बनने से पहले, ईस्ट इंडिया कंपनी के गुलाम बनने से पहले जो भी लेख लिखे गए, ग्रंथ लिखे गए पर्यावरण के रिलेटेड, उसके बारे में हमें यहाँ पे डिफाइन करना है। तो यहाँ पे कई सारे इतिहासकार हैं जो इसके बारे में वर्णन करते हैं, तो उनका हम उनका सोर्स लेते हुए, उनका नाम यूज करते हुए यहाँ पे डिफाइन करेंगे और आंसर लिखेंगे। जैसे एक आते हैं अजय सरकारिया, ठीक है, अजय, तो अजय सरकारिया यहाँ पे कहते हैं कि आदिवासी तथा राज्य के मध्य विरोधाभास को स्पष्ट उन्होंने किया कि मतलब क्या, उपनिवेशिक टाइम पीरियड से पहले क्या था, जो राज्य थे और जो आदिवासी लोग होते थे उनके बीच में किसी न किसी प्रकार का विरोधाभास स्थिति थी और उसको उन्होंने अपनी किताबों में डिफाइन किया, ठीक है। वहीं पे शिव शिवराम कृष्णन करके आते हैं, यहाँ पे मैं दो तीन ही नाम ले रहा हूँ, ऐसे बहुत सारे नाम हैं, ठीक है। शिवराम शिवराम कृष्णन करके आते हैं, वो बताते हैं कि प्राकृतिक संसाधनों पर लागू होने वाले परस्पर विरोधी स्वार्थ का गहन जांच पड़ताल किया। जो भी प्राकृतिक संसाधन थे किस प्रकार से उस पर नए नए रूल लगाए जाते थे, राजाओं द्वारा रोक लगाए जाते थे, ठीक है। यूज़ को किस तरह से डिफाइन किया जाता था कि ये व्यक्ति यूज़ कर सकता है और ये व्यक्ति यूज़ नहीं कर सकता है किसी भी प्राकृतिक संसाधन का। आपको याद होगा इंसिडेंट कि गाँव में क्या होता था कि पानी को लेकर, जो कुएं का पानी होता था, कहा जाता था ये निम्न वर्ग का लोग व्यक्ति है तो इसको हम ये पानी नहीं देंगे, पर क्या उस पानी पे उसका मौल, मौलिक अधिकार है, फंडामेंटल राइट है, क्या उसका अधिकार है उस पानी के ऊपर जो उसको रोक लगा सकता है? बिल्कुल भी नहीं। वो प्राकृतिक संसाधन है, सभी के लिए है। ऑक्सीजन है मेरे लिए भी, उसके लिए भी, पानी है मेरे लिए भी, उसके लिए बरसात है मेरे लिए भी, उसके लिए भी, ठीक है, तो सभी के लिए होना चाहिए। तो वहाँ पे शिवराम जो कृष्णन है, वहाँ पे इन्होंने ये बोला कि प्राकृतिक संसाधनों पे जो लागू होने वाले जो विरोधाभास स्वार्थ है उसके ऊपर उन्होंने जांच पड़ताल किया, उसके बारे में उन्होंने लिखा, ठीक है। तो यहाँ से हमें इसके बारे में पता चलता है। साथ साथ में यहाँ पे एक और आते हैं रवि राजन करके, ठीक है। रवि राजन यहाँ पे बताते हैं कि औपनिवेशिक नीति के विद्वान, ठीक है, आंतरिक विभाजन का समझने का प्रयास किया। जैसे औपनिवेशिक नीति जब आ चुकी थी उस टाइम पे सोच रहे थे, कंपेयर कर रहे थे कि किस तरह से आंतरिक विभाजन हो रहा था भारत के अंदर में उससे पहले तक, ठीक है, तो किस तरह से चीज़ें चल रही थी, तो वहाँ पे कंपैरिजन बेसिस पे वो अपना सोचते हैं और उसको डिफाइन करते हैं। और भी कई सारे के इतिहासकार आते हैं जो इस टॉपिक के ऊपर बोलते हैं, जहाँ पे आते हैं बसंत सबरवाल, ठीक है, दिव्य भानु सिंह और महेश रंगराजन, इस तरह करके कई सारे इतिहासकार आते हैं जो इन टॉपिक पे बोलते हैं। आप उनको सोर्स बनाते हुए आप उसको डिफाइन करोगे, दो दो चार चार लाइन लिखोगे, 500 वर्ड में बहुत अच्छे से आप उसको कवर कर सकते हो, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन थर्ड क्वेश्चन कहता है प्रायद्वीपीय भारत में प्रारंभिक काल से, देखो स्टार्टिंग के जीरो सन जीरो से मान लो दसवीं शताब्दी ईसा तक, ठीक है, और दौरान कृषि के विस्तार, मतलब मान लो जब कृषि की शुरुआत किस तरह से हुई भारत के अंदर में, ये पूछा जा रहा है जीरो से लेकर दसवीं शताब्दी तक के बीच में, ठीक है, किस प्रकार से कृषि की शुरुआत हुई उसके बारे में बात की जा रही है। तो नॉर्मली देखो सबसे पहले एक इमेज क्लियर क्रिएट कर लो कि जो भारत के अंदर में या फिर पूरे विश्व के अंदर में जो लोग थे, स्टार्टिंग जो जीवन था वो माना जाता है कि एक पशुपालक के तौर पे स्टार्ट किया हुआ उन्होंने, खाना बदोश के तौर पे स्टार्ट किया हुआ उन्होंने, और उनसे भी पहले कहते हैं वो आदि मानव थे। आदि मानव से उन्होंने धीरे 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 कृषि की ओर बढ़े, ठीक है। तो आदि मानव क्या थे, तो वो पहले जानवरों का शिकार करते थे, संग्रहण करते थे, मरे हुए जानवरों को ला के रख लिया, खा रहे हैं चार दिन पाँच दिन तक, ठीक है, मछली मछली को पकड़ कर खाते थे, ठीक है, ये सब के तरीके ही चलता था। छोटे जानवरों के लिए औजार बनाया उन्होंने, उसके थ्रू शिकार करना शुरू किया।
फिर धीरे धीरे विकसित हुए तो उन्होंने क्या किया, पशुओं को पालना शुरू किया और साथ में लेकर घूमने लगे, तो वो पशुपालक खानाबदोश कहलाए, ठीक है। फिर वो कई बार क्या होता था कि बड़े पशु पालने लगे, ज़्यादा नंबर में होने लगे, तो एक जगह रुक भी जाते थे, ठीक है। और रुकने का कारण क्या होता था कि रुके तो थोड़ा देर आराम किए, ये किए, तो उस तरह से धीरे धीरे ना वो किसानों की ओर बढ़ने लगे, ठीक है। तो पशुपालक खानाबदोश किसानों की ओर बढ़ते हैं, कृषि करने लगते हैं और वहाँ से कृषि की शुरुआत मानी जाती है। तो भारत के अंदर में प्रारंभिक काल से दसवीं शताब्दी के बीच में किस प्रकार से कृषि की शुरुआत हुई, यहाँ पे इस क्वेश्चन के अंदर में पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे नॉर्मली हम सिंधु सभ्यता से बात करते हैं कि सिंधु सभ्यता के अंदर में मेहरगढ़ जो आपका एक स्थल है, ठीक है, हड़प्पा का, मेहरगढ़ के पुरास्थलों के अंदर में कृषि की कई सारी साक्ष्य मिलते हैं कि कृषि की जाती थी, उसके साक्ष्य मिलते हैं। जैसे हल के फाल होते हैं तो जुताई के साक्ष्य मिलते हैं, कई सारे अनाज के साक्ष्य मिलते हैं। यहाँ पे अलग-अलग जो इतिहासकार है उनका आपसी मतभेद भी है, ठीक है, इस कृषि विस्तार को लेकर। जैसे कुछ इतिहासकार मानते हैं कृषि जो आज के समय में सिंधु घाटी है पूरा, वो कृषि योग्य भूमि जैसा नहीं है, वहाँ पे बंजर जैसी भूमि है, रेतीली भूमि है, वहाँ पे कृषि संभव नहीं है, ये माना जाता है कई सारे इतिहासकारों के द्वारा। तो कुछ इतिहासकार कहते हैं कि पहले के समय में जो जलवायु स्थिति रही होगी उस समय वहाँ की, वो अलग थी, तो उसके कारण से वहाँ पे कृषि करने में बनता होगा, ठीक है। तो इसको लेकर मतभेद है। तो यहाँ पे कृषि की फसलों की अगर बात की जाए तो चावल का साक्ष्य नहीं मिलता कि वहाँ पे सिंधु घाटी के अंदर में चावल उगाया जाता होगा, तो उसके साक्ष्य नहीं मिलते हैं। चावल की कृषि की शुरुआत सर्वप्रथम बे, बेलना घाटी में हुई थी। बेलना जो घाटी है वहाँ पर चावल की शुरुआत हुई थी सबसे पहले, ऐसा माना जाता है। भारत के अन्य क्षेत्रों में भी कृषि का प्रमाण मिलते हैं अलग-अलग जगहों पे, ठीक है। अब भारत के उपमहाद्वीप में बलूची क्षेत्रों के अंदर में कृषि और पशुओं के पालने की शुरुआत के साक्ष्य देखने के लिए मिलते हैं। नॉर्मली आप ये देखोगे पूरे हड़प्पा सभ्यता के अंदर में जो पूरा भारत के अंदर में विकसित है, पाकिस्तान के अंदर में भी आज के विकसित है, तो दो हिस्सों में बंटकर इतिहासकारों ने इसका वर्णन किया है। पहला हिस्सा वो है जो ये कहता है कि जो सिंधु घाटी का क्षेत्र है वहाँ पे उपजाऊ भूमि नहीं है, ठीक है, वो उसको मानने से मना करता है कि यहाँ पे कृषि के साक्ष्य रहे होंगे या उतना ज़्यादा विकसित किया होगा जितना ज़्यादा आपकी किताबों में बताया जाता है। एक हिस्सा ये बोलता है। दूसरा हिस्सा ये बोलता है कि सिंधु घाटी का जो क्षेत्र है वो बहुत ज़्यादा विकसित था। रीज़न इसका ये था कि सिंधु घाटी पूरा सिंधु नदी के किनारे में बसा हुआ था। सिंधु नदी एक छोटी मोटी नदी थी नहीं, बड़ी नदी थी, तो उसके किनारे में बसा हुआ था और ऊपर से ये ऊपर हिमालय से आ रहा है, तो वहाँ से क्या होता था, कई तरह की जलोढ़ मृदा आती थी। जलोढ़ मृदा क्या होता है, जो जल में बहाकर मृदा लेकर आती थी और उपजाऊ मिट्टी होती थी, उसके कारण से जो फसल ना एक किलो होना वो पचास किलो होता था, ठीक है, ये माना जाता है। तो कई सारे जो इतिहासकार हैं ये दावा करते हैं कि भैया वो सिंधु घाटी नदी के किनारे थी तो वहाँ पे उपजाऊ भूमि क्यों नहीं होगी। तो कई सारे इतिहासकार आज पूछते हैं कि आज के हिसाब से क्यों नहीं है, तो आज के हिसाब से समय में परिवर्तन है, ठीक है, इसके कारण से नहीं है, बट उस समय पर हुआ होगा ऐसा माना जाता है, ठीक है। तो आप इसको बस यहाँ पे कृषि किस प्रकार से विस्तार किया वो आप डिफाइन करके लिखोगे।
ठीक है, स्टार्टिंग से आप बता सकते हो कि किस तरह आदि मानव के थ्रू यहाँ तक आए हैं और वहाँ से आप सिंधु घाटी सभ्यता को स्टार्ट करोगे और उसको डिफाइन करते हुए चले जाओगे, या फिर पहले सिंधु घाटी सभ्यता को बता दो, बाद में वो बता दो, तो पूरा यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर बनेगा और अच्छे से आप उसको डिफाइन करके लिख सकते हो। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन फोर्थ क्वेश्चन कहता है कि ऊर्जा के उपभोग की ऐतिहासिक प्रारूप की विवेचना कीजिए। देखिए, जो भी क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ ना, आपको थोड़ा सा क्वेश्चन को याद भी रखना है, क्योंकि आगे क्वेश्चन रिपीट होगा तो आपको आंसर पता होना चाहिए, क्योंकि आंसर पता नहीं होगा तो फिर वापस आकर बैक में वीडियो देखो, वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट रहेगा। एंड आप सभी से रिक्वेस्ट भी रहे, रहेगा यहाँ पे सभी स्टूडेंट से एक रिक्वेस्ट रहेगा। देखो, मैं अर्ली इन द मॉर्निंग में उठकर मैं वीडियो बना रहा हूँ, ऑलमोस्ट तीन चार पाँच बज रहे होंगे, ठीक है, चार पाँच बज रहे होंगे मैं वीडियो बना रहा हूँ। रीज़न ये है कि आपको अच्छी चीज़ें मिल सकें, आपका सिलेबस कंप्लीट हो सके, आप अच्छे नंबर ला सको एग्जाम में कम टाइम में, उसके लिए प्रिपेयर कर सको। बट बदले में भी एक हमें भी उम्मीद रहता है कि हाँ, हमें भी इसके बदले में ये चीज़ें मिले। उम्मीद क्या है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, आप हमारे वीडियो को लाइक करें, आप अपने दोस्तों तक हमारे चैनल का लिंक शेयर करें, वीडियो का लिंक शेयर करें, जिनको ज़रूरत है उनके तक वीडियो पहुंचाएं। क्योंकि अगर दोस्तों आप एमए की क्लास, पेड क्लासेस लेते हो, ऑफलाइन में जाके क्लासेस लेते हो, बहुत एक्सपेंसिव होते हैं, बहुत महंगे होते हैं, आप पे नहीं कर पाओगे। आप अगर पे भी कर सकते हो तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो पे नहीं कर सकते, ठीक है, और वहाँ पे टाइमिंग के हिसाब से, पर आवर के हिसाब से आपको पे करना होगा, ठीक है। टीचर बैठा हुआ है, प्रोफेसर बैठा हुआ है, जैसे ही आपका एक घंटा हुआ ना, आपको पे करना है, फिर एक घंटा हुआ पे करना है, तो पर आवर के हिसाब से आपको पे करना पड़ेगा और बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ता है। मैंने क्लासेस ली हैं, ठीक है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, उसको वैल्यू को समझो, अगर जो मैं आपको दे रहा हूँ उसको समझो, ठीक है। तो हमारे लिए भी कुछ कीजिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, और आप चाहें तो हमारे The E Nub चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से भी आपको बहुत सारी बेनिफिट मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं वापस से। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, ऊर्जा के उपभोग ऐतिहासिक प्रारूप की विवेचना कीजिए। यहाँ पे ऊर्जा के उपभोग की बात कर रहा है तो ऊर्जा मतलब ये नहीं है कि बिजली बिल, ठीक है, बिजली इलेक्ट्रिसिटी, इसकी बात नहीं कर रहा है। अब देखो, मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मेरे अंदर में क्या एनर्जी है, ठीक है। आप वीडियो को नॉन स्टॉप एक घंटा दो घंटा देख रहे हो तो आपके अंदर क्या एनर्जी है, ऊर्जा है ना, कहीं ना किसी प्रकार का ऊर्जा है ना। तो प्रारंभिक काल में मानव ऊर्जा का खपत क्या था, बहुत कम था, क्योंकि फालतू की चीजें थी नहीं। आज के समय में ये करना है, वो करना है, यहाँ जाना है, वहाँ जाना है, इसका सुनना उसका करना है, ठीक है, तो ऊर्जा का उपभोग बहुत ज़्यादा है। पर आरंभिक काल में मानव का ऊर्जा का उपभोग कम था। यहाँ पे ऊर्जा का उपभोग मतलब इंटरनली जो शक्ति होती है ना उसकी बात कर रहा है, बॉडी के अंदर में किस तरह की पावर है उसकी बात कर रहा है। यहाँ पे बिजली की बात नहीं कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी की बात नहीं कर रहा है, पावर कट की बात नहीं कर रहा है, ठीक है। ये चीज़ का याद रखना, क्योंकि जब मैंने पहली बार ये क्वेश्चन पढ़ा था ना तो मैंने भी ये सोचा यार ये ऊर्जा की बात कर रहा है, किस तरह का ऊर्जा, कौन सी ऊर्जा, यहाँ पर उस समय ऊर्जा कौन सी होती होगी, ठीक है। तो बाद में जब मैंने इसका आंसर सही से पढ़ा, इसको सही से चैप्टर को पूरा क्लियर किया, तब मुझे समझ में आया कि ये बात कर रहा है, ठीक है।
तो स्टार्टिंग में क्या था, मानव का ऊर्जा का खपत बहुत कम थी। रीज़न ये था कि यार ना ज़्यादा बातचीत होती नहीं थी, ठीक है, कम लोग थे, उसके हिसाब से होता था। और आज हम एट बिलियन पॉपुलेशन पे पहुंच गए, ठीक है, आठ सौ करोड़ के करीब में लोग रह रहे हैं पूरी दुनिया में। तो जहाँ मर्जी जिस मर्जी से बात करते हैं, कभी सोशल मीडिया पे, कभी ऑफलाइन, कभी ऑनलाइन, ठीक है, तो वो रहता है। यहाँ पे साथ साथ में ये देखते हैं कि मानव की ऊर्जा की जो आवश्यकता है स्थानीय रूप से भोजन और संग्रहण पर आधारित थी स्टार्टिंग में, ठीक है। भोजन किया, जो उन्होंने मिला वो किया, जो शिकार किया उसके ऊपर आधारित थी, शिकार करके उसके ऊपर चलती थी। कृषि के विकास के साथ साथ में मानव की जो ऊर्जा की आवश्यकता है कई गुना वृद्धि हुई, जो आवश्यकता जरूरत है ना वो बढ़ती चली गई। कृषि का विकास हुआ जैसे जैसे बढ़ती चली गई, ठीक है। कृषि युग में जो ऊर्जा का एक मूलभूत स्रोत है मानव, मतलब कृषि युग से पहले जो मूलभूत स्रोत था अखेट करना, छोटे छोटे जानवरों को पकड़ कर लाना, संग्रहण करना, उसको रखना, ठीक है, ये सारी चीज़ों के बेसिस पे ही उसका ऊर्जा का स्रोत चलता था। और जीवन व्यापन व्यापन का यही आधार भी था मानव का, ठीक है। मतलब ऊर्जा का स्रोत क्या, कृषि व्यवस्था का स्वरूप से पहले अखेट करके, शिकार करके, संग्रहण करके, इसके थ्रू ही वो ऊर्जा का स्रोत बनता चला गया मानव का। भूख लगा क्या करेगा, जाके जंगल में ढूंढेगा, अखेट करेगा, फल कंद मूल के फल इकट्ठा करके लाएगा, ठीक है, छोटे जानवरों को शिकार करेगा या फिर संग्रहण करके करेगा, रखेगा दो चार दिन किसी जानवर को मारा है तो, ठीक है। तो इस तरीके से ऊर्जा का ये स्रोत बना और यही जीवन व्यापन का आधार बना। धीरे धीरे कृषि विकास होता है, कृषि विकास के साथ साथ में ऊर्जा का स्वरूप में परिवर्तन आता है, जो ऊर्जा ऊर्जा की खपत होती है उसमें वृद्धि होती है, उसकी मांग में वृद्धि होती है। तो इस तरीके से चीज़ें यहाँ पे चेंजेस होती चली जाती हैं, ठीक है। मानव ऊर्जा के लिए पशुधन पर निर्भर होना, ठीक है। अब धीरे धीरे क्या हुआ, जैसे ये आदि मानव से धीरे धीरे इंसान की ओर बढ़ते हैं तो इन्होंने क्या किया, पशुओं को पालतू बनाना शुरू किया। तो रीजन क्या था पालतू बनाने का, पहला दो कुछ रीजन ये माना जाता है कि जैसे देखो कुत्ता उत्ता को पालतू बनाया गया तो वो अपने साथ में चल सके, मतलब वफादारी कर सके, कोई साथ में चल सके, तो उसके लिए बनाया गया। भेड़ बकरी को पालतू बनाने का रीजन क्या था कि दूध वूध मिल सके, ठीक है। उनके ऊपर ये भी था कि गाय भेड़ बकरी है कहीं भी खा सकती है घास वास, आराम से रह सकती है, जरूरत पड़ने पर हम उनको मार कर खा सकते हैं, ठीक है, वो हमें दूध भी देंगी। तो इस कारण से क्या था, ऊर्जा का स्वरूप ना पशुधन के ऊपर में शिफ्ट होता चला गया। तो इस तरीके से यहाँ पे ऊर्जा का उपभोग को आप बता सकते हो कि किस तरह से साइकिल चल रहा था ऊर्जा का उपभोग का, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन हमारा आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। यहाँ पे हम बात करते हैं भारतीय उपमहाद्वीप में जल संरक्षण, जल को कैसे संरक्षण किया जाता था, उसके तरीकों का महत्व को हम समझेंगे। और ये क्वेश्चन उस समय भी बहुत महत्वपूर्ण था और आज भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि जल का संरक्षण कितना ज़रूरी है और क्या होता है, किस प्रकार से जल का संरक्षण किया जाता है, ठीक है। अब जल संरक्षण की हम बात कर रहे हैं भारतीय उपमहाद्वीप के अंदर में, तो नॉर्मली सिंपल पानी का बचाव किस प्रकार से, तो जल एक कीमती और दुर्लभ संसाधन है, ये सबको समझ में आता है, सबको पता है। सीमित मात्रा में उपलब्ध है, ये भी सबको पता है। तो उसको बचाने के लिए क्या किया जाता था पुराने समय में, हमें भारतीय उपमहाद्वीप के अंदर में क्या दिखा, कि कुओं की खुदाई की जाती थी, जो कुआं होते थे उसकी खुदाई की जाती थी, ठीक है। भूमिगत जल, जो जल जमीन के अंदर में जल है उस भूमिगत जल पर निर्भरता बढ़ाई जाने लगी, ठीक है। साथ साथ में हड़प्पा के अंदर में आपको देखने के लिए मिलेगा कुओं का विकास हुआ, घरों के अंदर में कुओं के साक्ष्य मिलते हैं हड़प्पा के नगरीकरण व्यवस्था के अंदर में। मोहनजोदड़ो के अंदर में पूरा देखा गया ऑलमोस्ट सात सौ से ज़्यादा कुएं का प्रमाण मिलता है मोहनजोदड़ो के अंदर में। बाढ़ के पानी का उपयोग पर ज़्यादा जोर दिया जाने लगा, जो बाढ़ का पानी होता था उसके उपयोग पर, ठीक है। बाढ़ का पानी जब आता था, जब नदी का उफान पर होती थी, तो उसके थ्रू कई सारे छोटे छोटे नहरों का निर्माण किया जाने लगा, कई सारे अपक जो अप्राकृतिक नहर होते तो उसका निर्माण किया जाने लगा, गड्ढों का निर्माण किया जाने लगा, कुंड का निर्माण कराया जाने लगा, ठीक है। बाढ़ के जल का संचय किया जाने लगा, जो बाढ़ का जल होता था, बारिश का जल होता था, उसका संचय किया जाने लगा और इस तरीके से जल संरक्षण पर जोर दिया जाने लगा, ठीक है। आपको पता होगा कि हड़प्पा सभ्यता जब आप पढ़ते हो तो हड़प्पा सभ्यता के अंदर में स्नानागार आते हैं। स्नानागार थे क्या, तो अलग अलग इतिहासकारों के थ्रू अलग अलग फिलोसफी दी जाती है। स्नानागार कोई कहता है बड़ा सा स्विमिंग पूल जहाँ पे नहा सके, कुछ कहते हैं कि वो पानी का जल का एक मुख्य स्रोत होगा जहाँ से वो पीने का पानी यूज़ करते होंगे, ठीक है। इस तरीके से वो अलग अलग जगह अलग अलग विचारकों ने, अलग अलग इतिहासकारों ने अलग अलग फिलोसफी वहाँ पे प्रेजेंट करी है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे डिफाइन करते हो। अगर हम पीने के स्रोत के पानी के तौर पे देखें तो वो भी क्या कर रहे हैं, जल को संरक्षण ही कर रहे हैं ना, कि एक जगह इकट्ठा करके हम उसको यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पे हम बात करते हैं जल संरक्षण का। और आज भी ज़रूरी है, अगर आप कोई वेस्ट कर रहा है तो उसको रोकिए, क्योंकि जो अगला वर्ल्ड वॉर होने वाला है वो पानी को लेकर ही होगा, ऐसा बहुत सारे जो इतिहासकार या राजनीतिक विशेषज्ञ हैं वो मानते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स की हम बात करें तो पर्यावरण संरक्षण की भारतीय परंपराओं की प्रमुख विशेषताएं। अब देखो, पर्यावरण को संरक्षण करना है तो भारत की जो पर्यावरण है उसकी प्रमुख विशेषता क्या है, परंपराओं की प्रमुख विशेषता क्या है। तो भारत की अगर हम बात करते हैं तो पर्यावरण को भारत के अंदर में पूजा जाता है। हम पीपल की पेड़ की क्या करते हैं, पूजा करते हैं, तो हम उसको काटेंगे तो नहीं। नीम के पेड़ की पूजा करते हैं, ठीक है, बरगद के पेड़ की पूजा करते हैं, ठीक है, वहाँ पे हम उसको भगवान के तौर पे मानते हैं, तो हम उसको नुकसान तो पहुँचाएंगे नहीं, और उसके साथ साथ हम दूसरों को भी नुकसान नहीं पहुँचाएंगे, ठीक है, नॉर्मल सी बात है। तो भारत की परंपरा क्या है, तो पेड़ पौधों की पूजा करना ये हमारी परंपरा है। भारतीय दार्शनिक परंपराओं के अंदर में संरक्षण सदैव सगज रहा, जो मतलब जो जितने भी दार्शनिक रहे, भारत के लोग रहे, वो मानते हैं, दार्शनिकों का यह मानना रहा कि भारत के लोग कहते हैं सगज थे, ठीक है, संरक्षण के प्रति कि हमें इनका बचाव करना है। भारतीय दर्शन के अनुसार में अजैविक पदार्थ, जैविक पदार्थ तथा खनिज पदार्थ, जलीय पदार्थ, वनस्पति पदार्थ एवं वायु समस्त प्राणियों का जीवन का आधार है, ठीक है, ये मानकर लोगों ने चला। और इसके बेसिस पे क्या था कि भैया जिस तरह से मैं जीवित हूँ, जिस तरह से मेरे अंदर में प्राण है, पेड़ पौधों के अंदर में प्राण है, तो उसकी वैल्यू की जाने लगी। धार्मिक आधार पर हम बात करें तो सामाजिक धार्मिक के लिए कई सारे महत्व हैं, आदर भाव यहाँ पे देखने के लिए मिलता है हमें वनस्पति के आधार पर।
और हमारे जो वेद उपनिषद हैं, पुराण हैं, उसके अंदर में भी इनका जिक्र मिलता है। जैसे आप देखोगे तो वराह पुराण के अंदर में, जो वराह पुराण है आपका, अपने पुराण कितने पुराण होते हैं आप कमेंट करके बताइए, कितने उपनिषद हैं, ठीक है, ये मुझे कमेंट करके बताइए। लास्ट वाली जो वीडियो मैंने कराई थी, ठीक है, MA History की, उसके अंदर में भी मैंने पूछा था कि कितने उपनिषद हैं, किसी ने कमेंट नहीं किया था। बट अगर आपको पता है कि हमारे टोटल कितने उपनिषद हैं, ठीक है, तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं जानना चाहूँगा कितने Students को पता है इसका आंसर, ठीक है। तो वराह पुराण के अंदर में, ठीक है, वराह पुराण के अंदर में इसका जिक्र मिलता है, जहाँ पे कहा जाता है कि पेड़ तथा वृक्ष मोक्ष प्राप्ति प्राप्ति का एक संसाधन है। लोगों को ये समझाया गया कि पेड़ और पौधे क्या हैं भैया, पेड़ और पौधे की जो जिंदगी है वो मोक्ष प्राप्ति का ही संसाधन का एक तरीका पे काम करता है। कैसे? अब देखो, पेड़ पौधे सबसे ज़्यादा अपनी लाइफ में परिश्रम करते हैं, सबसे ज़्यादा मेहनत करते हैं, वो एक जगह स्थिर है। अगर एक इंसान के तौर पे देखे तो ना किसी से लड़ाई, ना किसी से झगड़ा, किसी ना से ना दोस्त, ना किसी से कुछ, वो सिर्फ क्या कर रहे हैं, अपना फल दिए जा रहे हैं, अपनी सेवा दिए जा रहे हैं, ठीक है। वो किसी से उपेक्षा नहीं कर रहे कि वो आप हमें ये दोगे, ठीक है, वो अपनी सेवा दे रहे हैं, जितना बन रहा है उनसे वो करते जा रहे हैं, ऑक्सीजन दे रहे हैं। अगर आप उनको पानी दे रहे हो तो भी ऑक्सीजन दे रहे हैं, नहीं दे रहे हैं तो भी दे रहे हैं, जब तक जीवित है वो दे ही रहे हैं, ठीक है, आपके लिए हमेशा मतलब खड़े हैं, ठीक है। तो वो चीज़ें हैं। तो यहाँ पे कहा गया वराह जो आपका हैगा उपनिषद, वराह पुराण के अंदर में, सॉरी, यहाँ पे कहा गया कि पेड़ पौधे क्या है, आपका मोक्ष प्राप्ति का साधन है, ऐसा माना गया, ठीक है। साथ साथ में मत्स्य पुराण की आप बात करो तो मत्स्य पुराण के अंदर में भी यहाँ पे जिक्र किया गया कि एक वृक्ष दस पुत्रों के समतुल्य है, समान है। अगर आप एक पेड़ लगाते हो, एक पेड़ को जन्म देते हो, ठीक है, तो दस जो आपके लड़के होंगे ना, उससे ज़्यादा बेनिफिट होगा। दस जो बच्चे, आपका जो लड़का है वो आपको भले ही कहीं साथ छोड़ दे, पर जो ये वृक्ष है आपके जन्म से लेके मृत्यु तक साथ नहीं छोड़ेगा। आपने जन्म लिया तो ऑक्सीजन ले रहे हो, वो किसका ले रहे हो, पेड़ से ले रहे हो, ठीक है। जवानी में ऑक्सीजन ले रहे हो, किसका ले रहे हो, पेड़ से ले रहे हो। भूख लग रही है, किसका खा रहे हो, पेड़ से खा रहे हो, ठीक है। मृत्यु हुई, किस पे जाके सो रहे हो, तो भैया सेज जो सैया बना आपका, जो लाशों का जो सैया बना है आपका, लाश को रखने के लिए, जलाने के लिए, वो किसका बना, उसी पेड़ का बना है। तो मतलब जन्म से लेकर मृत्यु तक आपका साथ नहीं छोड़ता। तो यहाँ पे मत्स्य पुराण के अंदर में ये भी बोला गया कि एक पेड़, ठीक है, आपके दस पुत्रों के समान है, दस पुत्रों के समतुल्य है, ये माना गया, ठीक है। समझ में आता है, ये वाला क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो आप, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, औद्योगिकीकरण के संदर्भ में पर्यावरण परिप्रेक्ष्य की विवेचना कीजिए। अब देखो धीरे धीरे क्या हुआ, भारत के अंदर में औद्योगिकरण आ गया, ईस्ट इंडिया कंपनी आ गई और वहाँ पे धीरे धीरे विकास करने लगे। अब वहाँ पे पर्यावरण का उपयोग किस प्रकार का था, तो नॉर्मली ये पूरा टाइम पीरियड औद्योगिकरण की हम बात करते हैं तो अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी की हम बात करते हैं। औद्योगिकरण के शुरुआत में ही ये हमें देखने के लिए समझ में आता है कि औपनिवेशीकरण का प्रभाव भारत के ऊपर में बुरा पड़ रहा है। क्यों बुरा बुरा पड़ रहा है प्रभाव भाई? तो इसका रीजन ये रहा कि बहुत ज़्यादा वनों की कटाई शुरू हो गई, ठीक है। ब्रिटिश सरकार ने अपनी ज़रूरतों के हिसाब से वनों की कटाई शुरू कर दी, ठीक है। और ज़रूरत किस प्रकार की थी, तो 19वीं शताब्दी में औद्योगिकरण था भैया, तो औद्योगिकरण में लकड़ों की बहुत ज़्यादा आवश्यकता थी, नई नई चीज़ें बन निर्माण किया जा रहा था, तो उसके लिए उसकी ज़रूरत पड़ रही थी, ठीक है। और औद्योगिकरण में लकड़ियों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, उसके कारण से यहाँ पे वनों का दोहन किया जाने लगा, ठीक है, पर्यावरण का दोहन किया जाने लगा, ठीक है। तो ये चीज़ों पर फोकस किया जाता है। भारत के अंदर में जो वन संरक्षण व्यापक व्यापक पैमाने पर हुआ, ठीक है, जो दोहन, सॉरी, भारत के अंदर में ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा जो दोहन था, वनों का दोहन था, पर्यावरण का दोहन था, क्षरण जो था वो बहुत ज़्यादा व्यापक पैमाने पे किया गया। 18वीं सदी के अंदर में कृषि का प्रचलन मृदा का उपयोग के तरीके में प्रसार हुआ। अब देखो धीरे धीरे क्या थे, लोग बढ़ रहे थे, विकसित हो रहे थे, ठीक है। विकसित होने के कारण से क्या हुआ, नए नए तरीके आते थे, नए नए तरीके ईजाद किए जा रहे थे कि इस तरीके से ये चीज़ें ऐसी हो सकती हैं। उसके बेसिस पे भी क्या हुआ कि उसका दोहन, पर्यावरण का दोहन स्टार्ट हो गया। जैसे कृषि का प्रचलन बहुत तेज़ी से हुआ, ठीक है, मृदा का उपयोग अलग अलग तरह के केमिकल, अलग तरह के मृदा का उपयोग किया जाने लगा, जिससे जो कृषि का तरीके हैं उसमें परिवर्तन आया कि भैया ये नहीं, इस तरीके से हम कर, कृषि कर सकते हैं। साथ साथ में यहाँ पे देखा गया कि मृदा के उपयोग से फसल में जो फसल की विविधता में विविधता की शुरुआत होती है। एक टाइम पे कई तरह की फसलें उगाई जाने लगी। पहले क्या थी, पूरी तरह से डिपेंडेंसी थी भगवान के ऊपर में कि भगवान बारिश करेंगे तभी होगा, ठीक है, भगवान ये वाला हवा चलाएंगे तभी ये वाला फसल बनेगा। पर अब मृदा के उपयोग से धीरे धीरे विकसित होते हुए अलग अलग तरीके के तौर तरीकों में परिवर्तन आते हुए यहाँ पे इसके अंदर में भी विकास होता है, ठीक है। तो भारत के औद्योगिकरण से क्या परिप्रेक्ष्य रहा पर्यावरण का, उसको आप यहाँ पे डिफाइन करोगे और इसका आंसर लिखोगे और अच्छा नंबर यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 8, जिसके अंदर हम बात करते हैं औपनिवेशिक तथा उत्तर औपनिवेशिक काल में वन नीतियां, ठीक है। औपनिवेशिक और उत्तर औपनिवेशिक काल के अंदर की वन नीतियां क्या थी, बीच की समानताएं और अंतर को यहाँ पे हमें बताना है, विश्लेषण करना है, ठीक है। तो नॉर्मल से यहाँ पे देखोगे भारत में वन वन संसाधनों के मामलों में बहुत संपन्न था। भारत को अगर देखा जाए तो वन संसाधनों के मामलों में संपन्न क्षेत्र के तौर पे जाना जाता है। साथ साथ में घरेलू उपयोग के लिए वनों का उपयोग किया जाता था, वनों की जो घरेलू घरेलू उपयोग के लिए। और वनों के निवासी जो वन के अंदर में निवास करते थे, वन के निवासी भोजन तथा अन्य जरूरतों के लिए उस पर निर्भर थे, वनों के ऊपर में, ठीक है। सर्वप्रथम डलहौजी के द्वारा 1865 के अंदर में वन नीति लाई जाती है, ठीक है, 1865 के अंदर में, और वन विभाग की स्थापना की जाती है 1865 के अंदर में। उसके बाद क्या होता है, 1865 से भारतीयों के वनों का संरक्षण हेतु स्थानीय नियमों का प्रावधान किया जाता है। जो वन के अंदर में रहने वाले लोग हैं उनके विरुद्ध कार्रवाई की जाती है, वहाँ उनके दंड का दंड का मतलब प्रावधान किया जाता है, ठीक है। और यहाँ से वनों का दोहन स्टार्ट होता है। अंग्रेजों ने क्या किया, जब देखा कि बहुत ज़्यादा विरोध होने लगा तो वनों को तीन भागों में बांट दिया, ठीक है, तीन भागों में बांट दिया, संरक्षित वन, असंरक्षित वन, ऐसा करके तीन भागों में बांट दिया। और फिर उसका दोहन स्टार्ट किया उन्होंने दोबारा। दोहन करने का रीज़न क्या था, तो वो पूरा टाइम पीरियड ना औद्योगिकरण का टाइम पीरियड माना जाता है, ठीक है, औपनिवेशिक काल का विकसित होने का टाइम पीरियड माना जाता है। और उसके कारण से क्या हुआ कि भारत के अंदर से वनों को ले जाकर वहाँ पर अपनी जगह पे अलग अलग तरह की चीज़ों का निर्माण, महलों का निर्माण उसका करवाया जाने लगा, ठीक है। वहाँ पर ये चीज़ें देखी जाती हैं, तो ये पूरा यहाँ पे डिफाइन करोगे। और इसमें दोस्तों देखोगे ना, ज़्यादातर जो क्वेश्चंस के आंसर हैं वो एक दूसरे क्वेश्चंस के आंसर से मैच करते हैं। तो आप अगर आप सही से पढ़ोगे ना, दस बारह चैप्टर भी सही से पढ़ लिए या चार पांच क्वेश्चन पेपर को भी सही से सॉल्व कर लिया ना, तो आप किसी भी क्वेश्चन का आप ऑलमोस्ट सेम मिलता जुलता आंसर बना के लिख सकते हो, नंबर अच्छे मिल जाएंगे। देखो ऊपर वाले क्वेश्चन में भी हमने पर्यावरण का दोहन के बारे में ही बात किया, सेम तरीका मैंने बताया कि किस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी का रोल रहा, ठीक है, औद्योगिकरण के टाइम पे। नीचे वाले क्वेश्चन में भी ऑलमोस्ट कुछ कुछ चीज़ें वही थी, बस यहाँ पे वन नीति आ गई थोड़ी सी, पर वन नीति का उपयोग किस प्रकार से रहा, किस तरह से ये रहा, तो वो यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। तो थोड़ा सा मिलता जुलता आंसर है, लिख सकते हो, चल जाएगा। बस हमें थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट हमें बताना चाहिए कि क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, पहले हमें उसे बताना है, बाकी चीज़ें बाद में, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, जैव विविधता संरक्षण के महत्व को प्राकृतिक परिस्थितियों, क्षेत्र तथा मानव निर्मित कृमित स्थलों के बीच में समानताओं तथा अंतर को संदर्भ में उजागर कीजिए। मतलब नॉर्मल सी बात यह है, क्वेश्चन का बहुत बड़ा मतलब ना निकालकर बहुत बड़े क्वेश्चन का छोटा सा मतलब निकालते हैं। जैव विविधता के संरक्षण के महत्व क्या है, ठीक है। आज भारत के अंदर में बायोडाइवर्सिटी है, अलग अलग जगह पे अलग अलग तरह के हमें कल्चर मिलते हैं, अलग अलग चीज़ें मिलती है, भू परिदृश्य देखने के लिए मिलता है। पहले क्वेश्चन के अंदर में हमने समझा था, अगर हम राजस्थान जाते हैं वहाँ पे रेत है, ठीक है, वो, वो उत्तर भारत के अंदर में जो बीच वाला हिस्सा है, पोर्शन है, बिहार, यूपी, पंजाब, ठीक है, वहाँ पे पूरा क्या है, उपजाऊ भूमि है, समतल क्षेत्र है, नीचे वाले में पठार है, ठीक है। तो ये भारत का भू परिदृश्य है। जैव विविधता इसके अंदर में क्या आता है कि कोई भी जो सजीव पाया जाता है, ठीक है, उसके अंदर में जैव विविधता पाया जाता है। सजीव के अंदर में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार की विविधताएं जैव विविधता कहलाती है, सिंपल सी बात, ठीक है। जैव विविधता शब्द जो है, शब्द के अंतर्गत पेड़ पौधे, जीव जंतु एवं सूक्ष्म प्राणियों को संबंध में सभी को मतलब वहां पे रखा जाता है, ठीक है, चाहे पेड़ हो, पौधे हो, जीव हो, जंतु हो, ठीक है, सूक्ष्म प्राणी हो, सभी को उसके अंदर में रखा जाता है। यहाँ पे प्राकृतिक स्वरूप एवं जलवायु का काफ़ी विभिन्नताएं देखने के लिए मिलती है, ठीक है। भारत में लगभग पैंसठ हजार से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं जीव जंतुओं की, ठीक है। तो किस प्रकार का आपस में इनका समानता है और असमानता है वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है, जैव विविधता के संरक्षण का। अब देखो जैव विविधता के संरक्षण की बात करोगे तो पीछे एक मूवी आई थी, ठीक है, मूवी का नाम था पुष्पा कभी झुकेगा नहीं, पुष्पा मूवी आपने देखा होगा। तो वहाँ पे लाल चंदन की बात की जाती है, लाल चंदन की बात की गई, तो लाल चंदन है क्या? तो आज के समय में ना एक तरह से ख़त्म होता जा रहा है, क्योंकि उसकी बहुत ज़्यादा स्मगलिंग हुई। आपने उस मूवी में देखा, मैंने जब उस मूवी में देखा तो मुझे पता चला कि उस मूवी के अंदर में बताया गया कि लाल चंदन से चीन के अंदर में उसको सप्लाई किया जाता था, चीन जापान के अंदर में, और वो अपने इंस्ट्रूमेंट्स बनाया करते थे, बजाने बजाने वाले इंस्ट्रूमेंट्स बनाए जाते थे और अलग अलग तरह से उसका उपयोग करते थे, ठीक है। तो उसका स्मगलिंग हुआ बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो वो जैव विविधता के आज खत्म होने के कगार पे, और आज भी लोग उसको काट कर बेच रहे होते हैं, ठीक है, बहुत कम मात्रा में बचे हुए। एक टाइम था कि भारत उसमें लीडिंग ऐसा था कि मतलब लीड कर रहा था कि लाल चंदन मतलब भारत, ठीक है। आज वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है, वो, वो होता जा रहा है। तो क्या है, किस तरह से उसका महत्व है, वो चीज़ें आप बताओगे। यहाँ पे सिर्फ लाल चंदन के बारे में नहीं बताओगे, जो भी जीव जंतु पेड़ पौधे हैं उसके बारे में यहाँ पे डिफाइन करोगे और अच्छे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पेपर की ओर हम बढ़ते हैं। ये वाला क्वेश्चन पेपर हमारा यहाँ पे तो खत्म हो जाता है। अगला जो क्वेश्चन पेपर आता है आपका दिसंबर 2016 का आता है, mhi 08 दिसंबर 2016, जिसके अंदर में हम बात करेंगे भारत के पारिस्थितिक एवं पर्यावरण इतिहास का, जो आपके बुक का नाम है। तीन घंटे का टाइम है, सेम क्वेश्चन पेपर है, कुछ फालतू एक्स्ट्रा नहीं है। पांच क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना है, सौ नंबर का पेपर है, पाँच सौ वर्ड के अंदर में आंसर लिखना है, सेम चीज, ठीक है। पहला क्वेश्चन की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो कृषि के प्रादुर्भाव से पहले, कृषि व्यवस्था के उद्भव के बाद, ठीक है, प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग तथा प्रमुख विशेषताओं को रेखांकित कीजिए। अब देखो, कृषि के प्रादुर्भाव मतलब कृषि के जन्म से पहले और कृषि के व्यवस्था के बाद, मतलब कृषि का जन्म जब, मतलब कृषि आया ही नहीं समाज में, उससे पहले की बात कर रहा है, और कृषि व्यवस्था के उद्भव के बाद में, ठीक है, पहले और बाद को दोनों को डिफाइन करना है, प्राकृतिक संसाधनों का किस प्रकार से उपयोग किया जाता था उसके बारे में। मतलब दो लाइन खींचो, एक तरफ आप बताओ कि भाई कृषि से पहले किस तरह की व्यवस्था थी, दूसरी तरफ बताओ कृषि के बाद की व्यवस्था किस प्रकार की थी, ठीक है। ये लाइन खींच के नहीं करना है, मतलब पहले वाला कृषि प्रादुर्भाव से पहले की व्यवस्था और दूसरे वाले पैरा में आप बता दो कृषि व्यवस्था के बाद का, कि आने के बाद कैसा था और आने से पहले कैसा था, ठीक है, समझ में आता है। अगले हम यहाँ पे हम इस क्वेश्चन का अगर हम आंसर देखें तो नॉर्मल दो सेगमेंट में हम इसका आंसर देते हैं, ठीक है, कि कृषि का किस प्रकार से रहा। तो आने से पहले की जो व्यवस्था थी, तो मतलब आदि मानव काल की हम बात करते हैं, तो आदि मानव काल के अंदर में प्राकृतिक संसाधनों का व्यापक दोहन होता है। ये दोहन नहीं हुआ ये माना जाता है, सॉरी दोहन नहीं हुआ ये माना जाता है। व्यापक उपयोग हम देखने के लिए नहीं मिलता है आदि मानव काल पे, क्योंकि उनको ज़्यादा जानकारी नहीं होती पर्यावरण का किस प्रकार से उपयोग करना है। उसको क्या पता चंदन की लकड़ी उसको काट कर बेचेंगे चीन के अंदर में बहुत पैसा मिलेगा, ये नहीं पता था ना उसको। उसको ये भी नहीं पता था कि जो जिस जानवर को हम शिकार कर रहे हैं उस जानवर को अगर हम रख लें और उसको खाल निकाल कर बेचें तो भैया बहुत पैसा मिलेगा। हाथी का शिकार किया, हाथी का दांत रख लें तो बहुत पैसा मिलेगा, ऐसा नहीं पता था आदि मानव को। तो वो प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग संपूर्ण मात्रा में नहीं कर पाते थे, ठीक है। आदि मानव द्वारा बनाए गए प्राचीनतम पाषाण उपकरण, ठीक है, बड़े और बेढंग अपकृत थे, ठीक है। वो पाषाण उपकरण मतलब पत्थर के जो औजार बनाए गए थे उसी के बेसिस पे क्या करते थे, वो शिकार करते थे और वो अपनी जरूरत के हिसाब से शिकार करते थे। ऐसा नहीं था कि वो मार दिया हाथी को और खाने वाला बंदा एक ही है और उसको बर्बाद हो फिर, वो उस हिसाब से नहीं, वो अपनी ज़रूरतों को देखते हुए छोटे जानवरों का स्टार्टिंग में शिकार करते थे। धीरे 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 उनका जो समूह बढ़ता गया और उसके बाद वो बड़े जानवरों की ओर शिफ्ट होते चले गए, बड़े जानवरों का शिकार उन्होंने करना आरंभ किया। ठीक है, समझ में आता है। दूसरा चीज़ यहाँ पे ये देखने के लिए मिलता है कि औजारों की कुशलता बढ़ने लगी। धीरे धीरे औजार जो थे उनका वो परिवर्तन आया, उसमें फल के एकदम धारदार औजार बनाए जाने लगा। ठीक है, उसकी खाल को छीलने के लिए औजार उस तरीके से डिजाइन की जाने लगी और धीरे धीरे उसके अंदर में परिवर्तन आया। तो शिकार करने के पैटर्न में भी तरीके में चेंज आया। पहले क्या था, भारी औजार होते थे तो वो पास जाकर शिकार करते थे। अब क्या हुआ, धीरे धीरे धारदार औजार होने लगे और हल्के औजार होने लगे, जिसके कारण से वो दूर से भी शिकार करते थे। भाला फेंक दिया, किसी चीज़ को फेंक दिया, उससे भी शिकार वो क्या करते थे। ठीक है, तो ये पूरा यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। बाहर मतलब मानव क्या था, धीरे धीरे कुशल बनने लगा जानवरों का शिकार करने के लिए, बाकी चीज़ों के लिए वो धीरे धीरे कुशल बनने लगा। अब देखो कृषि व्यवस्था का प्रारंभ क्या होता है। अब धीरे धीरे कुशल बनने लगा तो क्या हुआ, जानवर अपने साथ कुछ पालने लगा। ठीक है, समय का परिवर्तन आया, जानवरों को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाने लगा, चारे की खोज में, भोजन की खोज में। ठीक है, तो वो पशुपालन खाना बदोश के तौर पर जीवन व्यतीत कर रहे थे। फिर एक जगह रुक कर वो जानवरों के साथ में रहने लगे कुछ दिन। ठीक है, कहीं पे कुछ दिन, कहीं पे कुछ दिन रहते थे और एक जगह से दूसरी जगह रह के चले जाते थे। मान लो पहले यहाँ रह रहे हैं, फिर वो अपने जानवरों के साथ में यहाँ आ गए, फिर यहाँ आ गए, इस तरह से चलते थे। तो पशुपालक खाना बदोश कहलाते थे। पर कुछ उसमें से मान लो एक जगह स्थिर होकर रहने लगे, ठीक है, तो वो क्या कहलाए, कृषक कहलाए। तो अब कृषक का किस प्रकार से उपयोग हुआ, किस तरह से चीजें हुई, वो आपको अब डिफाइन करना है, वो आपको समझाना है। ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा आएगा भारत की विविधतापूर्ण भूदृश्य। देखो ये वाला जो अभी हमने पीछे क्वेश्चन नंबर एक किया था ना, उसी से सेम रिलेटेड क्वेश्चन है। ठीक है, और ऑलमोस्ट जो इस पूरे बुक के अंदर में चैप्टर है ना, एक दूसरे से काफी हद तक सिमिलर है, एक दूसरे से काफी हद तक सेम है। अगर आप 10-15 चैप्टर भी करोगे ना तो आपको लगेगा यार ये वाला चैप्टर भी तो अभी पढ़ा ही था, ये वाला चैप्टर भी तो यही पढ़ा था, मतलब सारे में ऑलमोस्ट सेम ही आंसर दे रखा है। तो इसके अंदर में क्या है, विविधतापूर्ण भूदृश्य के बारे में बात कर रहे हैं तो भारत का जो भूदृश्य है, क्षेत्र विशेष संस्कृतियों और प्रथाओं की जानकारी प्राचीनतम मध्यकाल और भारतीय संस्कृति के से थ्रू मिलती है। भारत के भूदृश्य के बारे में हमें जानकारी कहाँ से मिलती है, तो जो भी संस्कृति है, जो भी परंपराएं हैं, जो भी प्रथाएं हैं, उनके प्राचीन जो ग्रंथ हैं, मध्यकालीन जो ग्रंथ हैं, भारतीय संस्कृतियों की जानकारी उसके थ्रू हमें मिलती है। ठीक है, प्राचीन भारतीय सभ्यता के आरंभ में सिंधु घाटी सभ्यता का माना जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता है। ठीक है, यह सभ्यता कृषि आधारित सभ्यता थी। ठीक है, यहाँ पे विविधतापूर्ण भूदृश्य की बात करने का मतलब किस प्रकार का अलग-अलग भूदृश्य रहा है भारत का, उसके बारे में डिफाइन करने की बात की जा रही है। ठीक है, तो आप देखोगे तो भारत का एक क्षेत्र जहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता देखने के लिए मिलता है, दूसरा क्षेत्र यहाँ पे देखोगे जो बीच वाला क्षेत्र था वहाँ पे जो जहाँ पे जहाँ पे गंगा जमुना दोआब क्षेत्र है, जो उपजाऊ मिट्टी जहाँ पे सबसे ज़्यादा है बीच वाले क्षेत्र में, वहाँ पे कृषि व्यवस्था सबसे ज़्यादा विकसित होते हुए दिखती है। कौन सा क्षेत्र है, पंजाब, यूपी, बिहार, ठीक है, मध्य प्रदेश, ये जो पूरा क्षेत्र है ना, इसको दोआब क्षेत्र कहा जाता है। दोआब क्षेत्र मतलब क्या है, यहाँ से सबसे ज़्यादा नदियाँ गिर गिरती हैं, बस जलती हैं, गुजरती हैं, और नदियों से जो जलोढ़ मृदा होती है, जो बहाकर मिट्टी लाई जाती है, सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी होती है। और इन मैदानी क्षेत्रों में ही ये सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी मिलती है, जिसके कारण से ये सबसे ज़्यादा विकसित क्षेत्र माना जाता है। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ से आपको यहाँ पे इस क्वेश्चन में डिफाइन करना है। पहले वाला जो विविधता था, भू विविधता था, हमने जो पहला क्वेश्चन किया था उसके अंदर में हमने भारत का ऊपर से हमने वर्णन किया था, भारत के उधर में देखो उत्तर में क्या है, पहाड़ है, दक्षिण में क्या है, ये है, इस तरह से हमने वर्णन किया था। बट इस वाले क्वेश्चन के अंदर में हम वर्णन कर रहे हैं कि किस प्रकार से भारत की भू विविधता है भौगोलिक आधार पर, जहां पे हम एक तरफ दिखाते हैं सिंधु घाटी की सभ्यता, दूसरी तरफ दिखाते हैं गंगा जमुना दोआब का क्षेत्र जहां पर कृषि विस्तार हो रहा है, और किस तरह से लोहे का उपयोग से जंगलों का अवबोधन हो रहा है, वो सारा कुछ यहाँ पे भू परिदृश्य विविधतापूर्ण दिखाएंगे, अलग अलग जगहों के हिसाब से वहाँ पे डिफाइन करते हुए चले जाएंगे। ठीक है, समझ में आता है। और अगर आप पहले वाले क्वेश्चन का आंसर भी इसमें थोड़ा सा यूज करोगे तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर थर्ड की हम बात करें, भारत के पर्यावरण इतिहास के संदर्भ में ऐतिहासिक लेखों की विवेचना कीजिए। जो भी भारत का पर्यावरण इतिहास है उसके संदर्भ में किस प्रकार का ऐतिहासिक लेख है लिखे गए हैं उसके बारे में बताइए। तो अभी मैंने पीछे कई सारे इतिहासकारों के नाम बताए थे, ठीक है, उनके बेसिस पे ही वही क्वेश्चन सेम है। क्वेश्चन नंबर अगर आप पिछले क्वेश्चन पर 2016 का जो क्वेश्चन हमने पढ़ा था अभी जून वाला, उसमें क्वेश्चन नंबर अगर आप टू को पढ़ोगे तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में कृषि के तरीकों के में परिवर्तन आता है, पर्यावरण महत्व को बताइए। ठीक है, सिंधु घाटी की सभ्यता में कृषि के तरीकों में तरीकों के पर्यावरणीय महत्व। ठीक है, अब देखो विद्वानों के बीच में तत्कालीन सिंधु घाटी को जो परिस्थिति है उसको लेकर महत्व मतलब मतभेद है। ये वाला भी क्वेश्चन मैंने अभी पीछे बताया था आपको, बहुत अच्छे से डिफाइन किया था कि किस प्रकार से मतभेद है। तो कुछ विद्वान मानते हैं, कुछ इतिहासकार मानते हैं कि सिंधु घाटी जो सभ्यता है बहुत ज़्यादा उपजाऊ है, वहीं पर कुछ मानते हैं कि आज की कंडीशन के हिसाब से उपजाऊ नहीं है। ठीक है, तो उपजाऊ होने का रीज़न क्या है, उपजाऊ नहीं होने का रीज़न क्या है, ये वाला पीछे मैं क्वेश्चन करवा चुका हूँ, तो आप पीछे से वहाँ पे देखिए जिससे आपको समझ में आएगा इसका आंसर। ठीक है, समझ में आता है। आगे ही मैं बात करूँ इसको तो नॉर्मली अगर यहाँ पे एक चीज़ और इस क्वेश्चन के अंदर में एक पॉइंट और मैं ऐड करना चाहूँगा। अगर सिंधु घाटी सभ्यता की हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता में जो विद्वान मानते हैं, जो इतिहासकार मानता है कि वो उपजाऊ भूमि से भरपूर है, तो वही उनका ये रीज़न होता है कि यहाँ पे ना जो वर्षा अधिक मात्रा में होती होगी वही एज्यूम करके चलते हैं। वहाँ पे ये मान के चलते हैं कि सिंधु नदी थी जिसके कारण से जलोढ़ मृदा भरपूर मात्रा में आती होगी, वो ये मान के चलते हैं। और गेहूँ, जौ, राई, मटर, तिल, तोरी, कपास की खेती यहाँ पे करने में सक्षम रहा होगा ये जमीन, ये मानकर वो चलते हैं, जिसके कारण से वो बताते हैं कि कृषि का क्या तरीके रहे होंगे, उसको यहाँ पे डिफाइन करते हैं। ठीक है, तो आपको ये खुद पढ़ना है और आपको पीछे मैं करवा रखा हूँ, वहाँ से आपको देखना है, उसके बाद आपको इसका आंसर आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में हम कहते हैं वन संसाधनों के उपयोग के तरीके में औपनिवेशिक काल के दौरान में हुए परिवर्तन, जो भी वन संसाधन है उसके तरीके में किस प्रकार से परिवर्तन आया, उपयोग के तरीके में परिवर्तन किस प्रकार से आया औपनिवेशिक काल में, उसके बारे में यहाँ पे वर्णन करना है। अब देखो औपनिवेशिक काल की बात कर रहे हैं तो औपनिवेशिक काल के अंदर में क्या हुआ कि जो वन संसाधन है उसकी मांग बढ़ गई, ठीक है, वन संसाधनों की मांग बढ़ गई। मांग बढ़ने का रीजन क्या था कि औपनिवेशिक काल में हमें जानकारी मिली, ठीक है, हम धीरे धीरे विकसित हो रहे थे कि भैया इसका चीज उपयोग इस तरह से है, इसको हम ये बना सकते हैं, इस पेड़ से हम ये बना सकते हैं, ठीक है, हम अगर चंदन की लकड़ी काट के रखेंगे तो हम चीन में बेच भी सकते हैं, ठीक है, ये हमें समझ में आ गया। तो वनों का क्या हुआ, उपयोग बढ़ गया, ठीक है, उसके उपयोग में परिवर्तन आया। पहले लोगों का उपयोग क्या था कि भैया गए जंगल में से पेड़ पौधे तोड़ के लाए, वो तोड़ मतलब फल फूल तोड़ के लाए, उससे जीवन व्यापन कर रहे हैं। ज़्यादा हुआ तो कुछ सूखी लकड़ियाँ तोड़ के लाए, उससे हमने कृषि कर रहे, वो खाना बना के खा रहे हैं, ठीक है, ये हमारा उपयोग था। पर जब उपनिवेशिक काल शुरू होता है, जब हम अंग्रेजों के अंडर में आते हैं, तो वो बताते हैं भैया तुम्हारे पास इतना जंगल है, चलो हमें काटने दो, फिर हम काट के ले जाएंगे। फिर धीरे धीरे में यहाँ पे परिवर्तन आता है। भारतीयों के साथ साथ अंग्रेजों अंग्रेजों की भी मांग बढ़नी चली चा, चालू हो गई चालू हो गई, क्योंकि अब भारतीयों की मांग इसलिए बढ़ रही थी कि भारत के जो लोग थे वो धीरे धीरे क्या कर रहे थे, वनों के ऊपर निर्भरता बढ़ा रहे थे, अलग अलग तरह के चीज़ों के बनाने के लिए वनों को यूज़ कर रहे थे, ठीक है, लकड़ों का यूज़ कर रहे थे, अंग्रेज भी उसी तरह से कर रहे थे। कृषि विस्तार हुआ, कृषि विस्तार हुआ तो उसके कारण से क्या हुआ, भैया ज़मीन तो आपके पास कम है, अब आप खेती करना है कहाँ करोगे, तो जंगलों को हमने काटा, जंगलों को काटा तो खेत बढ़ गया, तो वहाँ पे खेती करेंगे, फिर जंगलों को काटा फिर खेत बढ़ गया, वहाँ खेती करेंगे, तो कृषि विस्तार के लिए भी यहाँ पे जंगलों को काटा गया। रेलवे रेलवे के विस्तार के लिए भी यहाँ पे जंगलों को काटा गया। जो स्लीपर बर्थ बनाई गई, ठीक है, तो उसको कैसे बनाओगे भैया, लोहे से बनाओगे, लोहे तो उतना है नहीं आपके पास, ठीक है, तो किससे बनाओगे, तो लक्कड़ से बनेगा, तो लक्कड़ का उपयोग यहाँ पे किया जाने लगा, ठीक है। अंग्रेजों ने वन प्रबंधन नीति बनाई, उसके लिए वन प्रबंधन नीति के थ्रू क्या हुआ कि उन्होंने वन को खुद इस्तेमाल करने के लिए व्यापक स्तर पर दोहन कर सके, ठीक है, बिना कोई रोक टोक के दोहन कर सके, उसके लिए वन प्रबंधन नीति अंग्रेजों ने बनाई। और वन प्रबंधन नीति के थ्रू वनों का विकास, जो विनाश है वो व्यापक स्तर पर हुआ, ठीक है। और वनों का संग, मतलब वनों को तीन भागों में बांट दिया गया, जिसके आधार पर वो वनों का सही से व्यापक स्तर पर विनाश कर सके, ये सुनिश्चित किया गया, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन पेपर की, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नंबर सिक्स, संरक्षण से आप क्या समझते हैं, पर्यावरण संरक्षण के मतलब क्या तात्पर्य है, क्या परिप्रेक्ष्य है भारतीय पर्यावरण संरक्षण के, वो हमें बताना है, ठीक है। तो संरक्षण होता क्या है इसके बारे में क्वेश्चन नंबर सिक्स में मैंने 2000 जून 2016 वाले क्वेश्चन पेपर के अंदर में बताया था, तो वहां से आप इसको देखिए जिससे आपको समझ में आए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। भारत में उपनिवेशीकरण ने किस प्रकार प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग के तरीके में तरीकों को पुनर्वासित किया, ठीक है, उपनिवेशीकरण ने। अब देखो नॉर्मली आप देखोगे उपनिवेशिक, अभी पीछे भी जो ऊपर में मैंने पांचवा क्वेश्चन का आंसर दे रहा था उसमें भी सेम ही आंसर दिया था कि उपनिवेशीकरण के कारण से। देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में हमने क्या आंसर दिया, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में हमने यही बोला औपनिवेशिक काल में वनों के उपयोग, ठीक है, औपनिवेशिक काल में वनों का उपयोग किस प्रकार से किया गया, ठीक है, यहाँ पे भी हम यही कह रहे हैं कि औपनिवेशीकरण के अंदर में प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग किस प्रकार से हुआ, तो यहाँ पे भी ऑलमोस्ट सेम ही आंसर आने वाला है, ठीक है, as like question number fifth, तो यहाँ पे इसका आंसर आप दे दोगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं, तो एट में कहा जाता है कि प्राचीन काल से ही जल और अन्य प्राकृतिक संसाधनों की अपेक्षा अत्यधिक संघर्ष बिंदु रहा। मतलब जल जो है दूसरे प्राकृतिक संसाधनों से ज़्यादा संघर्ष का बिंदु के तौर पे था, ऐसा क्यों भाई, उदाहरण सहित बताइए, आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए इसके बारे में। मतलब देखो, प्राकृतिक संसाधनों के अंदर में जल भी आता है, पेड़ पौधे सब कुछ आते हैं, पर पेड़ पौधे बाकी चीज़ों से ज़्यादा इंपॉर्टेंस जल पे दी गई, जल के ऊपर में सबसे ज़्यादा वाद विवाद रहा, ऐसा क्यों, इसके बारे में क्वेश्चन है। देखो नॉर्मली क्या है, जल को सबको पता है कि भैया जल ही जीवन है। अगर अगला जो वर्ल्ड वॉर होने वाला है, ठीक है, जितने बड़े बड़े राजनीतिक पंडित हैं वो ये मान के चलते हैं कि विश्व के अंदर में अगर अगला कभी वर्ल्ड वॉर हुआ तो जल को लेकर होगा, क्योंकि जिस तरह से जलवायु परिवर्तन हो रहा है तो उसके कारण से जल ना धीरे धीरे खत्म होता जा रहा है, जिस तरह से लोगों की पॉपुलेशन बढ़ रही है, ठीक है, उसके कारण से जल खत्म होता जा रहा है, तो ये चीज़ें रहेंगी। और जल संघर्ष का बिंदु रहा क्यों, तो उसका रीज़न ये देखा जाएगा कि जल संचय और प्रवाह क्षेत्र के अंदर में दो या दो से अधिक राज्यों के अंदर में होता था। यहाँ पे देखो <clears throat> एक नदी बह रही है, एक नदी बह रही है तो वो दिल्ली से निकलती है और यूपी होते हुए बिहार होते हुए जाती है, ठीक है, और ऊपर से भी आ रही है, दिल्ली से ऊपर से ही आ रही है मान लो, पर हम ये मान के चलते हैं कि दिल्ली से ही वो नदी की शुरुआत होती है, यमुना नदी है, दिल्ली से बहकर यूपी में गई, यूपी से बिहार में गई और आगे भी ऐसे जाती है। देखो अब दिल्ली वालों ने क्या किया, यहाँ पे डैम बना लिया और पानी को रोक लिया, ठीक है, और रोक कर उसका उपयोग कर रहे हैं। अब यूपी वाले सोच रहे हैं भैया हमें पानी तो दो, हमें पानी नहीं दे रहे, हम क्या करेंगे, हम भी तो उसी पानी पर निर्भर हैं। तो आपस में क्या हो गई, लड़ाई हो गई। तो चलो दिल्ली वालों ने क्या किया, थोड़ा सा पानी छोड़ दिया। अब यूपी वाले सोचे भैया हमें भी तो पानी की ज़रूरत है, हमें भी तो बिजली बनाना है, हमें भी तो खेत में यूज़ करना है, उन्होंने भी डैम बना लिया। अब क्या हुआ, बिहार वाले लड़ रहे, भैया हमारा पानी रोक लिए, हम क्या करेंगे। तो इस तरीके से क्या हुआ, आपस में मतभेद है जल को लेकर, यहाँ पे ये दिखाया जाता है, ठीक है, समझ में आता है। या फिर ये ना अंतर्राष्ट्रीय राज्य स्तर पर नहीं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी है, ठीक है। भारत पाकिस्तान भी आपस में लड़ रहे होते हैं, भैया हमारा पानी भारत ने रोक दिया, ठीक है, भारत रोक सकता है पर भारत रोकता नहीं है, ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। तो और दूसरी चीज़ यहाँ पे देखो, नदी का जो प्रवाह है, जल का प्रवाह है, एक राज्य से दूसरे राज्य में ज़्यादा अधिक होता है, किसी राज्य में कम, किसी राज्य में ज़्यादा, तो उसके कारण से भी लोगों के अंदर में रहता है या सरकारों के अंदर में रहता है कि भैया वो पानी प्रॉपर दे नहीं रहे हैं, ठीक है। जैसे कई बार हमारे जो दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं, मालिक जी हैं, केजरीवाल जी, वो मैंने पिछले कुछ उनके वीडियोस देखे थे जिसमें वो ये दावा कर रहे थे कि जो हरियाणा है दिल्ली को प्रॉपर पानी नहीं देता, ठीक है, हथनीकुंड बांध जो है हरियाणा का, वहाँ पे पानी दिल्ली के अंदर में आने नहीं दिया जाता है, हम उसके लिए आवाज़ उठाएंगे, हमें हरियाणा में सरकार बनाना है। फिर उसके बाद वो अगर केजरीवाल जी की सरकार अगर हरियाणा में बन गई तो समझो दिल्ली वालों को ट्वेंटी फोर इंटू सेवन होता है, ठीक है, वो मान लो नाइन्टी इंटू नाइन्टी पानी देंगे, ninety into nine, ninety nine into ninety nine पानी देंगे, ठीक है। एक दिन में बाईस ही घंटे, चौबीस ही घंटे होते हैं, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन होता है, ठीक है, वो निन्यानवे घंटे कर देंगे कि एक दिन में निन्यानवे घंटे पानी देंगे हम, ठीक है, पॉसिबल है, कर सकते हैं, ठीक है। ये जोक था, उसको ज़्यादा सीरियस मत लेना, अगर कोई आम का सपोर्टर है, ठीक है, तो उसको सपोर्ट ज़्यादा वो सीरियस मत ले लेना। समझ में आता है? मतलब इस तरह से जल विवाद किस तरह से रहा राज्यों के बीच में, वो आपको डिफाइन करना है। कुछ जल विवाद की अगर मैं बात करूं तो जैसे गोदावरी जल विकास जल विवाद रहा, ठीक है, कृष्णा जल विवाद रहा, ठीक है, नर्मदा जल विवाद, रावी और व्यास जल विवाद, तो ये प्रमुख जल विवाद है जो भारत के अंदर में चलते हुए आ रहे हैं, ठीक है। इस तरह के जल विवाद हैं और इसी के बेसिस पे गवर्नमेंट ने कई बार कानून बनाने की भी कोशिश करी है, ठीक है। और इसके अंदर में राइट्स भी दिए जाते हैं गवर्नमेंट के डायरेक्ट हाथ में, केंद्र सरकार के पास राइट्स है कि वो उस मामले का निपटारा करवा सकती है, संसद के पास सीधा राइट है कि वो इसका निपटारा करवा सकती है, ठीक है। एक चीज़ होता है ना कि पूरा प्रॉपर तरीके से निपटारा होगा, पर यहाँ पे स्पेशल राइट्स दिए गए हैं संविधान के अंदर में, जो केंद्र सरकार के हस्तक्षेप से डायरेक्टली उसका निपटारा किया जा सकता है। और संविधान के जो संसद है, संसद भवन है, उसके इंटरफेयर से भी डायरेक्टली उसका निपटारा किया जा सकता है। तो यहाँ पे ये भी चीज़ देखी जाती है, ठीक है, समझ में आता है। क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे कहा जाता है गहन परिस्थितिक, ठीक है, तथा सामाजिक परिस्थिति की समानताओं के बीच बीच को अंतर को स्पष्ट कीजिए। और गहन परिस्थिति क्या है और सामाजिक परिस्थिति क्या है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अजीब है, ठीक है, और अच्छा भी है, ठीक है, इसको हम थोड़ा सा समझते हैं। गहन परिस्थिति को अभिन्न परिस्थितिक भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये गहन परिस्थिति क्या है, इसको अभिन्न परिस्थितिक भी कहा जाता है, इसको डीप इकोनोलॉजी भी कहा जाता है। आगे ना अगली बार क्वेश्चन आ जाए कई बार डीप इकोनोलॉजी क्या है, तो आप भी इसका आंसर यही लिखना है, ठीक है। इसको दो भागों में बांटा जाता है, दो परितंत्र के आधार पर गहन परिस्थिति को देखा जाता है। इसके दो सिद्धांत होते हैं। पहला सिद्धांत ये कहता है कि धरती पर प्रत्येक जीव जीवन व्यवस्था के बीच परस्पर संबंध के प्रति एक वैज्ञानिक अंतर्दृष्टि संभव है। जो भी धरती पर है, मतलब धरती पर जो भी जीवन है, जो भी व्यवस्था है, आपस में क्या संबंध है, एक परस्पर संबंध है, और उसका जो आधार है वैज्ञानिक दृष्टिकोण के अंतर्गत हम देख सकते हैं, ठीक है, ये माना जाता है। पहला जो थिंकिंग है ये कहता है। इसका दूसरा जो थिंकिंग है, दूसरा ये दूसरा यहाँ पे थिंकिंग कहता है कि यह विचारधारा सभी प्राकृतिक पदार्थ, ठीक है, परितंत्र जीवन और भू परिदृश्य के बीच समानता की वकालत करती है। जो भी जीव जंतु है धरती पे उपस्थित है उसके बीच में समानता हो, इसकी यहाँ पे वकालत की जाती है गहन परिस्थिति के तौर पे, ठीक है। यहाँ पे जो इसके विचारक आते हैं, नीस नाम के विचारक आते हैं, जो गहन परिस्थितिक डीप इकोनॉलॉजी को यहाँ पे डिफाइन करते हैं, नीस, ठीक है। नीस यहाँ पे क्या कहते हैं कि सादगीपूर्ण जीवन अपनाकर मनुष्य एवं धरती पर नग्न रूप से प्रभावित करेगा, ठीक है, मतलब धरती को प्रभावित नहीं करेगा अगर वो सादगीपूर्ण जीवन अपनाता है। तो यहाँ पे एक कोट भी देते हैं, सादगीपूर्ण साधन, ठीक है, साधन और उच्च परिणाम। अगर आप सादगीपूर्ण सा जीवन व्यतीत करते हो तो आपके जो परिणाम मिलेंगे उसको उच्च मिलेंगे, बड़े परिणाम मिलेंगे, ये देखने के लिए यहाँ पे नीस बोलते हैं, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे सामाजिक परिस्थिति की हम बात करें, समाज की क्या कंडीशंस हैं, समाज की क्या इकोनॉलॉजी है, ठीक है, सोशल इकोनॉलॉजी, तो उसके बारे में हम बात की जाती है। यहाँ पे आर्थिक राजनीतिक को समझने के लिए सामाजिक कारणों की खोजबीन आवश्यक है, ये माना जाता है, ठीक है। यहाँ पे आ, मरे बुक बुकचिन बुकचिन करके, यहाँ पे मर्रे बुकचिन करके एक इतिहासकार आते हैं, मर्रे बुकचिन, बुकचिन, यहाँ पे मर्रे बुकचिन करके एक इतिहासकार आते हैं, वो इसके बारे में कहते हैं कि सामाजिक परितंत्र के विचारधारा के द्वारा, मतलब उन्होंने सामाजिक परितंत्र की विचारधारा के ऊपर में अपनी टिप्पणी करी, साथ साथ में वो ये बोलते हैं कि समाज को प्रकृति के विरुद्ध मानवता के जैव व्यवस्था और तर्क के संबंध तकनीकी और विज्ञान को अल्प विकसित समझ सामना करना चाहिए, ठीक है। मतलब वो जैव किस तरह से, मतलब सामाजिक जो परितंत्र है ना, विचारधारा किस तरह का है सामाजिक परितंत्र का, कि एक समाज के अंदर में कौन कौन रहता है, किस तरह से आपसी संबंध है, उसके बारे में बुच बु, बुकचिन ने बोला है, ठीक है, मरे बुकचिन ने, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन पेपर खत्म होता है, अगले क्वेश्चन पेपर की ओर बढ़ते हैं जिससे हम इसको समझ सकें और अच्छे से, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन पेपर आता है दिसंबर 2017 का क्वेश्चन पेपर है, MHI 08 का, आप देख सकते हो, ठीक है। सेम पैटर्न है क्वेश्चन का, उसमें क्वेश्चन इंट्रोडक्शन के अंदर में कुछ एक्स्ट्रा है नहीं समझने के लिए। क्वेश्चन नंबर एक की बात करूँ, भू परिदृश्य की विविधता को बताइए, तो ये वाला क्वेश्चन हम दो बार कर चुके हैं, ठीक है। जून 2016 के क्वेश्चन नंबर टू के अंदर में मिल जाएगा आपको, ठीक है। यहाँ पे फिर अगला क्वेश्चन जो हमारा आएगा, भारतीय उपमहाद्वीप में प्राकृतिक कृषि कृषि के विस्तार क्षेत्र को टिप्पणी कीजिए, तो ये वाला क्वेश्चन भी आपको जून 2016 के क्वेश्चन नंबर तीन में मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन है, भ्रमणशील पशुचारण समाज की प्रमुख विशेषताओं का बताइए। भ्रमणशील होता क्या है, तो जो खाना बदोश थे वो एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे, ठीक है। तो अगर ये भ्रमणशील आ रहा है, अगर इसकी जगह खाना बदोश कर दे, इसकी जगह घूमतू कर दे, ठीक है, इसकी जगह कुछ और बोल देना, तो भी आप आंसर वही लिखोगे। तो थोड़ा सा वर्ड को ध्यान में रखकर क्वेश्चन को समझिए, जो मैं आपको स्टार्टिंग में कह रहा था ना क्वेश्चन ऑफ द पैटर्न, वही है क्वेश्चन ऑफ द पैटर्न, इसी को कहते हैं क्वेश्चन ऑफ द पैटर्न, जहां पे कुछ चीज चेंज करके अलग पूछा जाता है। अब यहाँ पे पूछा जाता है भ्रमणशील, भ्रमण मतलब क्या, भ्रमण करना। भैया राजा जी कहाँ गए हैं, तो राजा जी कहे भ्रमण पे गए हैं, तो भ्रमण मतलब घूमने पे गए हैं, तो घूमने वाले पशुचारण समाज क्या है, तो उसको खाना बदोश कहते हैं। एक जगह से दूसरी जगह वो घूमते थे, तो उसको हम उसके कारण से हम उसको खाना बदोश के तौर पर देखते हैं। तो उसकी विशेषताओं की बात करोगे तो नॉर्मल उनका अखेट संग्रहण और पशुदायी सामान के भ्रमण के ऊपर में उनका निर्भर था, उनका जो जीवन था, ठीक है। वो क्या करते थे कि एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे। घूमने का रीज़न क्या होता था, तो नॉर्मली वो पशु चारा के तलाश में, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह जीवन के तलाश में, ठीक है। मान लो कहीं पे रह रहे, ठीक है, आज मैं दिल्ली में रह रहा हूँ, दिल्ली के बुराड़ी में रह रहा हूँ, दिल्ली का पॉपुलेशन लेवल अगले स्तर पर है, ठीक है। मैं जो सोच रहा था अपनी लाइफ में, एक दिन ऐसे बैठे बैठे सोच रहा था कि ऑलमोस्ट मैं नब्बे साल तो जी ही जाऊँगा, ठीक है। तो भैया शादी विवाह कर लो और नब्बे साल जी जाओगे तो फिर उसके हिसाब से करेंगे शादी विवाह, ये सोच के चला गया, ठीक है। बट सडनली क्या हुआ, मैंने टीवी खोला, वहाँ पे डी एन ए करके एक प्रोग्राम आ रहा था, उसमें बताया कि भैया अगर आपने नब्बे साल जीने का सपना देखा है तो भूल जाइए। मैंने बोला अच्छा क्यों भैया, क्यों भूल जाएं, पूछा अपने आप से। फिर वहाँ पर बताता है डी एन ए वाला सुधीर चौधरी जी कि आपका जो जीवन है वो साठ साल से भी कम है। मैंने कहा भैया तीस साल कहाँ चला गया? तो उन्होंने बोला तीस साल जो है आपके गैस चैम्बर में बदल गए। मैंने कहा कौन से गैस चैम्बर में? तो कहते हैं आप दिल्ली में रह रहे हो? तो मैंने कहा हाँ दिल्ली में रह रहा हूँ, बताओ। तो कहता है दिल्ली में रह रहे हो तो जो यहाँ पे पॉल्यूशन है, जो इतना बड़ा पॉल्यूशन लेवल है, आप पर डे अपना एक दिन कम कर रहे हो, ठीक है। अगर मान लो आप तीस साल के हो गए तो तीस साल में आपका तीस साल तो कम हो गया ना। तो बोला अच्छा भैया आप नब्बे साल में से मतलब तीस साल आपके कम हो चुके हैं, आप सिर्फ साठ ही साल जियोगे, उसने ये बताया। तो समझ रहे हो कहने का मतलब क्या, तो किस प्रकार से पशुचारण जो मतलब ये पूरा था घूम, अब हम मैं दिल्ली में रह रहा हूँ, मतलब ये कहने का मतलब ये था कि अब मुझे ये पता चल गया भैया डर आ गया ना मन में कि तीस साल तो मेरी कम हो गई, तब मैं क्या करूँगा भैया दिल्ली से मैं बिहार भागूंगा। क्यों भागूंगा? मेरा घर वहीं पर है, ठीक है। दिल्ली के बुराड़ी से मैं बिहार के पटना में चला जाऊँगा। वहाँ पे क्यों जाऊँगा? तो वहाँ पे मेरा घर है, वहाँ पे थोड़ा वातावरण साफ है, जब तक वहाँ पे साफ है वहाँ पे रहेंगे। वहाँ से फिर अगर कभी कुछ कहीं होगा तो कोई स्टूडेंट होगा, कोई बुला लिया तो वहाँ चले जाएंगे, बाद में कहीं और चले जाएंगे, कभी और चले जाएंगे, वृंदावन आकर जाके रहेंगे। इस तरीके से अपना जीवन व्यतीत करेंगे, जीवन चलता रहेगा, ठीक है। तो सेम क्या है, रीज़न क्या था मेरे भागने का एक जगह से दूसरी जगह, तो अपने स्वास्थ्य को लेकर मैं भाग रहा था। पर यहाँ पे जब हम खाना बदोश पशुपालकों की बात करते हैं तो वो एक जगह रुके हुए हैं, दिल्ली में रुके हुए हैं, जब तक उनके पास भोजन है वो चल रहा है। जैसे ही केजरीवाल जी की सरकार बनी, उन्होंने बोला भैया मोदी जी दे नहीं रहे, तो वो यूपी चले गए। यूपी में गए योगी जी के पास, योगी जी के पास रह रहे हैं, फ्री में राशन मिल रहा है, खा रहे हैं पी रहे हैं। फिर उसके बाद योगी जी के से थोड़ा मनमुटाव हो गया, योगी जी ने देखा कि दो तीन गाड़ी पलटवा दी, ठीक है, एनकाउंटर एनकाउंटर ज़्यादा होने लगे, तो बंदे में डर गया कि भैया कहीं यहाँ पे हमारे साथ भी सीन ना हो जाए। तो उसके बाद वो सोचे कि चलो भैया क्या करते हैं, राजस्थान चलते हैं। राजस्थान पधारो मारो देश, वहाँ पे पहुँचे, क्योंकि बार बार पधारो मारे देश बार बार बोल रहा था बंदा, तो उसको लगा इस खाना बदोश वाले को कि भैया मुझे बुला रहा है, तो राजस्थान गए। राजस्थान में गए तो वहाँ पे कुछ दिन रहे गहलोत साहब के पास में, ठीक है, और बहुत अच्छे से खातिरदारी हुई, सचिन पायलट जी थे, तो मतलब मस्त चल रहा था। उसके बाद ही में क्या हुआ तो देखने के लिए मिलता है उनको एक दिन न्यूज़पेपर आता है, न्यूज़पेपर के अंदर में क्राइम रेट बहुत ज़्यादा हाई था। तो उसके बाद ये सोचते वो भैया ये तो बड़ा दुविधा वाला विचार है। फिर उसके बाद वो गुजरात चले जाते हैं। गुजरात के अंदर में जैसे ही पहुँचे तो उनके घर परिवार वाले ने बोला भैया हमें मेला देखना है, तो मेला देखने के लिए वो मोरबी चले गए। मोरबी के अंदर में अभी घटना घट गई, तो घटना में बच गए, ठीक है, बच गए, तो जो दस बारह लोग बचे उसमें ये भी थे, बच गए। तो वो बोले भैया ये तो गुजरात बड़ा खतरनाक है, यहाँ से भागना पड़ेगा। फिर वो मामा के यहाँ पे आ गए। मामा कौन से? शिवराज जी के यहाँ पे गए। शिवराज जी के यहाँ पे कुछ दिन रहे, वहाँ पे भी कुछ चीज़ें हुई, ठीक है। वहाँ पे महाकालेश्वर के मंदिर में दर्शन किए, बा भाई त्रिलोकीनाथ के बड़ा एकदम विशाल बना हुआ है, तो उसका दर्शन किए। फिर उसके बाद आगे निकले। तो ये रीज़न क्या था एक जगह से दूसरी जगह भागने का, मतलब कहीं ना कोई कुछ अलग अलग रीज़न के हिसाब से भागे। बट यहाँ पे फालतू जी को छोड़ते हुए ये ऐसी था जोक ऑफ द वीडियो.
आप समझ लीजिए थोड़ा सा, क्योंकि आप MA History पढ़ रहे हो, history is a boring subject ऐसा मानना होता है, बट बिल्कुल ऐसा है नहीं। आपको बस पढ़ने के तरीके में चेंजेस करने की ज़रूरत है, आपको समझने के तरीके में चेंजेस करने की ज़रूरत है। भ्रमणशील जो पशुचारण समाज है, खाना बदोश पशुपालक है, उसको समझने का तरीका यही है कि आप इस तरह से समझ लो कि एक जगह से दूसरी जगह गए क्यों, ठीक है। आप उसको समझ लोगे, वो किस तरह से उनका जीवन था उसको समझ लोगे ना, तो आप उसका आंसर लिख पाओगे। उन पशुपालक वाले करते क्या थे, खाना बदोश पशुपालक करते थे क्या थे, तो उनका जीवन पूरा तरह से आधारित था अखेट पर, ठीक है, संग्रहण पर, शिकार पर, उस पर आधारित था। धीरे धीरे वो क्या किया, जानवरों को पालतू बनाना शुरू किया, फिर एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने लगे। एक जगह से दूसरी जगह जाते क्यों थे, अगर वो किसी जगह पर रह रहे तो वहाँ पे पानी खत्म हो गई, वर्षा नहीं हुई वहाँ पे, या फिर फल फूल खत्म हो गए, तो वो दूसरी जगह जाएंगे ना। फिर दूसरी जगह भी सेम रहा, अब उनके जानवर है, जानवरों के लिए घास नहीं है, कुछ नहीं है, तो वो दूसरी जगह चले गए। तो इस तरीके से वो उनका पूरा समाज था, ठीक है। तो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। अगला क्वेश्चन आता है, सिंधु घाटी के अंतर्गत में जो कृषि शैली थी उसका परीक्षण कीजिए, कृषि शैली का परीक्षण कीजिए सिंधु घाटी के अंतर्गत में। इस क्वेश्चन का भी आंसर मैंने दिया है, आप दिसंबर 2016 के क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर में इसका आंसर मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 की हम बात करें तो पूर्व औपनिवेशिक काल में वन संसाधनों पर मनुष्य का अत्यधिक निर्भरता थी, टिप्पणी कीजिए, ठीक है। औपनिवेशिक काल से पहले, अंग्रेजों का गुलाम बनने से पहले जो जंगलों पे, वनों पे निर्भरता किस प्रकार थी मनुष्य की, वो बताना है। देखो तो भारत के अंदर में दूसरी महत्वपूर्ण सभ्यता जो मानी जाती है वैदिक सभ्यता को मानते हैं। इस सभ्यता के अंतर्गत मानव ने वनों के अंदर में निवास करता था, ठीक है। निवास स्थल जो मेन था वनों के अंदर में माना जाता है मानव का। साथ साथ में ये देखा जाता है कि ऋग्वेद के अनुसार में गांव की जो सीमा, वन वन जो होते थे वो गांव की सीमा मानी जाती थी। गांव, गांव के बाहर जो वन है ये गांव की सीमा है, ये माना जाता था, इस तरीके से देखा जाता था, ठीक है। धीरे धीरे क्या होता है कि 500 ईसा पूर्व में वनों को काटकर निवास स्थल के रूप में विकसित किया जाने लगा, खेती स्थल के खेत खेत के तौर पर विकसित किया जाने लगा 500 ईसा पूर्व के अंदर में। ऋग्वेद के अंदर में ये बताया गया कि जो गांव की सीमा है वन की सीमा को माना जाता था, ठीक है। जहाजों के निर्माण के लिए धीरे धीरे अब क्या होता है, अब देखो जहाज नाव बनाने हैं, जहाज बनाने हैं, उसके लिए भी क्या हुआ, वनों का निर्माण किया जाने लगा, वनों को काटा जाने लगा, दोहन किया जाने लगा, ठीक है। व्यापार के विस्तार के लिए नए नए तरह की चीजें उभर रही थी, व्यापार के विस्तार के लिए भी वनों का यहाँ पे विकास किया जाने लगा, निर्माण किया जाने लगा, ठीक है। विकास के सॉरी व्यापार के विस्तार के लिए भी वनों का, वनों के ऊपर में निर्भरता बढ़ने लगी। तो ये सारी चीजें यहाँ पे हैं और उसको आप बता सकते हो। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में भी समझाया गया कि वनों के ऊपर में किस तरह का महत्व है, वनों का क्या इंपॉर्टेंस है, वो कौटिल्य के अंदर भी बताया गया। मौर्य के कई सारे जो ग्रंथ मिलते हैं, अशोक के कई सारे ग्रंथ मिलते हैं, वहाँ पे वनों के महत्व को बताया गया, ठीक है। तो ये चीजें हैं और इसको यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 6, जहां पे पूछा जाता है पूर्व औपनिवेशिक काल में औपनिवेशिक काल तक, पूर्व औपनिवेशिक काल से औपनिवेशिक काल तक, मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी से आने से पहले से और आने के बाद तक का जो पूरा टाइम पीरियड है, वहाँ पे जल प्रबंधन के तरीकों में वो परिवर्तन को बताइए। अब देखो ये वाला क्वेश्चन भी मैं पीछे कई बार करवा चुका हूँ, तो ऑलमोस्ट आंसर सेम ही बनने वाला है सेवेंटी नाइन्टी परसेंट। इसके अंदर में भी बताना है जल प्रबंधन के तरीके में क्या परिवर्तन आया। तो सिंधु घाटी का अगर हम बात करें पहले, मतलब सबसे पहले तो देखें तो जल क्या है भैया, फ्री का है, किसी का कोई राइट नहीं है कि ये कहे कि मेरे पापा का है, मैंने पापा ने दिया है, ऐसा कुछ नहीं भैया। तुम्हारे पापा कौन से पापा, भगवान ने दिया, सबका जल है, पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़ ये, यहाँ पे सिंचाई का सुविधा का हम देखते हैं तो सिंधु घाटी के अंदर भी मिलता है कि भैया सिंचाई के लिए कुओं का निर्माण जल के ऊपर में भूमिगत जल पर निर्भर थे, ठीक है। धीरे धीरे समय बढ़ता है तो वहाँ पे धोलावीरा के जो जल संसाधन थे, जो जीवन था, वहाँ पे भी हमें निवासियों के थ्रू जल संसाधनों का उपयोग करते हुए दिखा जाता है। किस तरह से संचय करते थे, कुंडों का निर्माण, जो अप्राकृतिक अप्राकृतिक कुंडों का निर्माण जो मतलब खुद इंसानों के द्वारा बनाए गए, उसका हमें साक्ष्य मिलते हैं, ठीक है। वर्षा जल का किस तरह से संचय किया जाने लगा उसका हमें साक्ष्य मिलते हैं। फिर अगर आप मौर्य सभ्यता के अंदर में आते हो तो वहाँ पे भी राजाओं द्वारा नहरों का निर्माण कराया जाता था, ठीक है, नदियों का निर्माण कराया जाने लगा, ठीक है, कुंडों का निर्माण था, तालाबों का निर्माण कराया जाने लगा, जल संसाधनों का उपयोग के लिए उस पर निर्भरता बढ़ाई जाने लगी, ठीक है। तो वो चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। औपनिवेशिक काल के अंदर में भी आओगे तो ईस्ट इंडिया कंपनी के टाइम पे भी कृषि विस्तार पे बहुत ज़्यादा जोर दिया गया। रीजन क्या था ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा कृषि विस्तार पर जोर देने का कि भैया अगर कृषि जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा लोग टैक्स देंगे, तो टैक्स देंगे तो हमारा जितना ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, वन संरक्षण ये सारी चीज़ों पे जोर दिया, ठीक है, जल संरक्षण, सॉरी जल संरक्षण पे जोर दिया, क्योंकि जल ही के ऊपर पे तो पानी खेती होगा ना। और जब कृषि, जब वो मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी क्या होता था, कई बार जो जब टैक्स मांगने जाते थे, राजस्व भी इकट्ठा करने जाते थे, तो लोग कहते थे भैया इस बार पानी नहीं पड़ा, पानी नहीं पड़ा तो फसल अच्छी हुई नहीं। तो उसके कारण से भी यहाँ पे उन्होंने इसके अंदर में सुधार करा कि कोई भाई कोई बहानेबाजी ना चले, मतलब हमें टैक्स चाहिए तो टैक्स चाहिए, उसको लेकर यहाँ पे चीज़ें रहती हैं और यहाँ पे वो बताई जाती हैं, ठीक है। आप उसको डिफाइन कर सकते हो औपनिवेशिक काल से पहले का और औपनिवेशिक काल के टाइम पीरियड का, उसके अंदर में जल प्रबंधन के तरीकों में क्या परिवर्तन है वो आप यहाँ पे दिखाओगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन चलते हैं, जल संसाधनों के संदर्भ में कुछ समय पहले गहरे विवाद सामने आए, टिप्पणी लिखिए। इसका आंसर अभी पीछे मैंने दिया था, क्वेश्चन नंबर एट देखोगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है, 2016 दिसंबर 2016 के क्वेश्चन पेपर के अंदर में। ये देखो गहन पारिस्थितिक डीप इकोलॉजी क्या है अभी मैंने बताया था, ठीक है, तो इसका आपका आंसर मिल जाएगा दिसंबर 2016 के क्वेश्चन नंबर चार के अंदर में, तो यहाँ से उसको देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करूँ तो आज के समय में पर्यावरण समस्या के लिए गांधीवादी दर्शनवाद क्या है। देखो अब गांधी जी की हम बात करें तो गांधी जी ने ऑलमोस्ट पूरे विश्व का भ्रमण किया है, उनको पूरे विश्व के विकास मॉडल के बारे में पता है कि क्या चीज़ कहाँ पे किस तरह से परिवर्तन हुआ, किस तरह से विकसित हो रहा था, उसके बारे में गांधी जी को आइडिया है।
ठीक है, गांधी जी ने कहा कि अगर आपको विश्व को विकास करना है, किसी देश का विकास करना है, तो आपको ग्रामीण आधारित गांव की जो जो ग्रामीण व्यवस्था है ना गांव की, उसको विकास करने की जरूरत है, गांव को विकास करने की जरूरत है। उन्होंने ये मान के चला। भारत के संदर्भ में ही बोला कि भारत को एक ग्रामीण व्यवस्था के तौर पर विकास करने की जरूरत है। गांव के अंदर में क्या होता है, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को जानता है, एक व्यक्ति के घर में क्या खाना बना है वो पूरे गांव को पता होता है। ठीक है, एक व्यक्ति का स्वास्थ्य किस प्रकार का है पूरे गांव को पता होता है। पर शहर में क्या है कि मैं जिस फ्लैट में रह रहा हूँ, नीचे वाले में क्या हो रहा है मुझे नहीं पता, हो ना उसको ऊपर वाले में क्या हो रहा है नहीं मुझे उसको नहीं पता। अभी एक न्यूज़ आया था जिसमें आफ्ताब नाम के लड़के ने सरदा नाम की लड़की को पैंतीस टुकड़ों में बांट दिया। सोचने वाली बात है कि मेरे गली में ना अगर कोई छींक भी देता है, जिस गली में मैं रहता हूँ, ठीक है, छींक भी देता हूँ तो वो भी ना पूरे गली को पता होता है कि भैया इसने छींका है, या कुछ हुआ ना तो हमें पता होता है। इस तरह से मतलब इतने ज़्यादा घुल मिल के आपसी प्यार है, आपसी लोगों का सहमति है, प्यार है, तो उसमें रह रहे हैं। पर वो जिस जगह रह रहा था दिल्ली के अंदर में, वहाँ पे वो पैंतीस टुकड़े कर दिया और आसपास के लोगों को पता ही नहीं चला, भनक ही नहीं पड़ी किस तरह का चीज़ें थी। तो वो किस तरह से विकसित हुआ, किस तरह से परिवर्तन हुआ समाज, उसके बारे में यहाँ पे है। ठीक है, तो गांधी जी यहाँ पे कहते हैं गांधी जी का विकास का मॉडल गाँव पे आधारित था। हिंद स्वराज के अंदर में इसका वर्णन किया गया है, किस तरह से वो गाँव के चीज़ों को फोकस करते थे। पर्यावरण समस्या के लिए उन्होंने बताया कि गांव के अंदर में क्या है कि किस तरह से इंपॉर्टेंस दी जाती है चीज़ों को, उसके बारे में बात किया। ग्रामीण व्यवस्था के आधार पर बात करी, तो वो चीज़ें यहाँ पर आ जाती हैं। ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन पेपर की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन पेपर जो हमारा आएगा जून 2018 का क्वेश्चन पेपर है, और यहाँ से क्वेश्चंस ऑलमोस्ट रिपीट होंगे आपके सारे। ठीक है, तो आपको उसके हिसाब से आपको खुद करना है, क्वेश्चन ऊपर समझाने की जरूरत है नहीं क्वेश्चन पेपर का। जैसे पहला क्वेश्चन देखोगे तो आदि काल में प्राकृतिक तथा मानव संबंध के प्राकृतिक तथा मानव के मध्य बदलते संबंध किस प्रकार के थे आदि काल में। अब देखो मानव के किस प्रकार से संबंध, धीरे धीरे मानव क्या था, जागरूक हो रहा था, चीज़ें में बदलाव आ रहे थे, औजार में बदलाव आया। ठीक है, प्राकृतिक संबंध में क्या, पहले वो सिर्फ कंदमूल के फल इकट्ठा करता था, चुन के खाता था, बाद में धीरे धीरे वो जानवरों को शिकार करने लगा, छोटे जानवर बड़े जानवरों को शिकार करने लगा। तो किस प्रकार से संबंध बदला वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है भारत के भू दृश्य का। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन मैंने दो तरीके से बताया। पहला क्वेश्चन के अंदर में बताया था मैंने कि किस तरह से भारत के उत्तर में हिमालय है, दक्षिण में पठार है, ठीक है, इस तरह से डिफाइन करके बताया था, तो वो एक वो हो गया। दूसरा चीज़ में हमने बताया कि एक तरफ सिंधु घाटी है, दूसरी तरफ गंगा जमुना दोआब क्षेत्र है। ठीक है, तो किस तरह से वो चीज़ें हैं वो यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो, तो दोनों को यहाँ पे मिलाकर आंसर लिख सकते हो, नंबर मिल जाएंगे। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे आता है पर्यावरण संबंधित विभिन्न विभिन्नताएं कृषि संबंध कृषि संबंधों को प्रभावित तथा व्याख्यात कीजिए। भारत के अंदर में किस तरह से पर्यावरण जो है उसके डिफरेंसेस हैं और किस तरह से कृषि को इम्पैक्ट करता है वो आपको बताना है। तो देखो भारत के अंदर में अगर आप मान लो बिहार में हो, यूपी में हो, पंजाब में हो, तो यहाँ पे पानी की बहुत ज़्यादा मात्रा है, पानी की उपलब्धता अच्छी है, ठीक है। तो वहाँ पे खेती के ना जो अलग अलग तरह के जो फसलें हैं जहाँ पे जिसमें पानी की ज़्यादा जरूरत है उसका भी खेती आसानी से की जा सकती है, ठीक है। तो इस तरह से होता है। बाकी जगह पे जाओगे तो वहाँ पे एक गिने चुने प्रकार की खेती होती है, ठीक है, सेलेक्टेड खेती की जाती है। तो किस तरह से प्रभावित करते हैं पर्यावरण संबंधित जो विभिन्नताएं भारत का, वो किस तरह से डिफाइन करती है, वो यहाँ पे आपको बताना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे कहता है जल तथा वायु के उपयोग के पैटर्न को बताइए, ठीक है। जल और वायु का किस तरह से उपयोग होता है, किस तरह से उपभोग किया जाता है, उपयोग नहीं उपभोग, किस तरह से उपभोग किया जा रहा है वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ यहाँ पे कहता है कृषि समाज के अंदर में सामान्यतः वन संसाधनों पर निर्भर निर्भर कृषि समाज जो है, कृषि जो किसान है वो किस तरह से वन समाज के ऊपर में निर्भर है, वन संसाधनों के ऊपर में निर्भर है, वो उसको आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। वन संसाधन पे क्या, पेड़ पौधे जल वायु ये सारे वन संसाधन ही है, ठीक है। तो वो आपको बताना है कि किस तरह से निर्भर है उनके ऊपर में, तो वो यहाँ पे डिफाइन करोगे। तो दोस्तों ये नॉर्मल ऑलमोस्ट यहाँ पे जो क्वेश्चन अब रिपीट होने वाले हैं सारे आपके, ठीक है। तो आप इसको खुद भी कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो एक एक करके आप देखिएगा, मैं सजेशन यही दूंगा कि आप एक बार खुद अपना थोड़ा सा टाइम दीजिए, सारे क्वेश्चन ऑलमोस्ट रिपीटेड हैं, आप कर सकते हो। जैसे भूदृश्य वाला वही सेम क्वेश्चन है, जल अधिकार क्या है उसके बारे में बताना है, पूर्व औपनिवेशिक काल के अंदर में वन संसाधनों के प्रति संघर्ष किस प्रकार का था वो दिखाना है, पाषाण युग के अंदर में प्राकृतिक मानव संबंध किस प्रकार के थे वो डिफाइन करना है, ठीक है। पर्यावरण लेखों के मुख्य आधार क्या थे, तो ये तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है आपकी। और आप सभी स्टूडेंट्स से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। हमारा जो टारगेट है ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है और हमें टारगेट से भी ऊपर जाना है, ये नहीं कि उस टारगेट पे ही रुक जाना है, ठीक है। टारगेट से ऊपर जाना है और भी आगे बढ़ना है, आपकी बहुत सारी हेल्प करनी है। तो जब तक आप हमारी हेल्प नहीं करोगे हम उस लायक नहीं बन पाएंगे कि हम आपकी हेल्प कर पाएँ, ठीक है। अगर इस वीडियो के अंदर में कहीं पे कुछ कमी रहती है या फिर आपको किसी और स्पेशल टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए, कमेंट करके बताइए, हम उस पर वीडियो लाने की कोशिश करेंगे, बनाने की कोशिश करेंगे, आपकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। बस रिक्वेस्ट यही रहेगी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें और अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। दोस्तों तक पहुंचाने, शेयर करने के कहने के लिए रीज़न ये है दोस्तों कि बहुत सारे MA History के स्टूडेंट होंगे जो आपके आसपास में होंगे, आपके ग्रुप में होंगे, ठीक है। उनको भी अगर ये बेनिफिट मिलेगा वीडियो का तो उनके बहुत सारे पैसे बचेंगे, क्योंकि M A, M A history अगर वो घर पे प्रिपेयर कर रहे हैं तो उतना अच्छे से प्रिपेयर नहीं होता, कई सारी चीज़ें हैं जो बेसिक नॉलेज है वो हमें मिल नहीं पाता है, ठीक है, हमें ऊपरी ऊपरी पता चलता है। और MA History मतलब मास्टर ऑफ हिस्ट्री की बात कर रहे हो आप, एम ए कर कंप्लीट होने के बाद आप एक उस सब्जेक्ट के अंदर में मास्टर बन जाओगे, ये मान के चलो, ठीक है। तो ये रहता है मेनली बेसिक चीज़ क्या रहता है कि आपको अगर अच्छे से प्रिपेयर करते हो, अच्छे से अगर अच्छे नंबर आते हैं तो आप आगे बढ़ पाओगे। अच्छे नंबर आएंगे कैसे? अच्छे से प्रिपेयर करने पे, अच्छे से पढ़ने पे। अच्छे से पढ़ोगे कैसे अगर क्लासेस लेते हो कहीं पे तो यहाँ पे यूट्यूब पे आपको फ्री में क्लासेस मिल रही हैं तो आप उसको ले लो। तो उसको वो कैसे लेगा, जब आप उस लिंक को शेयर करोगे उस दोस्त तक पहुंचेगा, वो दोस्त भी जानेगा The E Nub के बारे में, तब वो क्लासेस लेगा। अगर आप पेड क्लासेस के लिए जाते हो, ठीक है, तो पेड क्लासेस बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। एक क्लास ऑलमोस्ट मान लो, ठीक है, 2000 प्लस में रहते हैं पर आवर के हिसाब से, 2000, 1500, 800 रुपये के हिसाब से जाते हैं आवर के हिसाब से। एक घंटा 2000 रुपये, एक घंटा 1500 रुपये, अलग अलग जगह पे अलग अलग हिसाब किताब है। जहाँ पे मैं जाता था मुझे 3200 रुपये देना पड़ता था, ठीक है, 4 घंटे के लिए मुझे 3200 रुपये लगते थे, ठीक है। एक दिन में 4 घंटे बैठ जाओ, 3200 रुपये दे जाओ। जब जाना होता था पापा जी से मांगो, 3200 रुपये दे दो, ठीक है। तो बहुत एक्सपेंसिव होता है दोस्तों। अगर आपको फ्री में मिल रहा है तो उसका वैल्यू को समझिए, ठीक है। And thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. अगर कोई सजेशन हो कमेंट करके दीजिएगा। Bye bye, take care, all the best आपके एग्जाम के लिए, and thank you so much.